प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बेहतर ढंग से चल रही हुई। ठीक है, आज संडे है, संडे के दिन आप लोग की डिमांड पर हमने त्रिकोणमिति लेकर आया है, है ना। इसमें बेसिक से लास्ट तक की बात करने वाले हैं। एक आध टाइप हो सकता है लास्ट वाला ना हो पाए, लेकिन हम लगभग इसको हम पूरा करेंगे आज। ठीक है, तो संडे Marathon में रात आठ बजे, है ना, जल्दी जल्दी सब जुड़ जाइए ताकि क्लास को शुरुआत किया जा सके। ठीक है भैया, ठीक है, क्लियर है, जल्दी जल्दी सब लोग जुड़ जाइए ताकि क्लास की शुरुआत किया जा सके। ठीक है, जल्दी जल्दी सब लोग जुड़िए, जितना जल्दी जुड़िएगा क्लास उतना ही जल्दी शुरू होगा। ठीक है, हाँ एक बात आओ, इसका pdf, इसका pdf टेलीग्राम के चैनल पर हम भिजवा दे रहे हैं, अभी जस्ट आप लोग के पास सेंड हो गई है टेलीग्राम के चैनल पर, वहां पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, है ना। टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा हुआ है, सबसे पहले pdf आप डाउनलोड कर लीजिए, है ना, उसके बाद क्लास की शुरुआत करते हैं। गुड इवनिंग, चलिए सारे विद्यार्थी जुड़ने लगे, चलिए जल्दी जल्दी जुड़ जाइए ताकि क्लास की शुरुआत किया जाए, है ना। त्रिकोणमिति एडवांस मैथ की आप लोग की डिमांड थी कि एडवांस मैथ में त्रिकोणमिति की बात किया जाए सर। ठीक है, तो त्रिकोणमिति हम लेकर आए हैं, इसमें हम step by step, type by type आपको हम बताने वाले हैं, ए टू जेड, है ना, बहुत आसान तरीका से, ठीक है ना, बेसिक से बताएंगे आपको। ठीक है, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जल्दी से जुड़ जाइए सब लोग। संतोष, ब्लैक, ब्रजेश, एपेक्स, है ना, जुड़ गए। तो चलिए भैया शुरुआत करते हैं, है ना, त्रिकोणमिति। सबसे पहले यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, टाइप वन में आते हैं। टाइप वन में यहाँ पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, शुरू करें ना। ठीक है, जैसे कि इसका नाम है त्रिकोणमिति, ध्यान से समझिएगा, त्रिकोणमिति, त्रिकोणमिति, तीन मतलब होता है, त्रि मतलब होता है तीन, और कोण मतलब होता है कोण, और मिति मतलब होता है माप। देखिए हम बिल्कुल, है ना, जीरो लेवल से बताएंगे, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन भी आपको हम कराएंगे, अतः अंत तक बने रहिएगा। जिस प्रकार से आप क्लास करते हैं उस ढंग से आपको रहना होगा, कॉपी कलम लेकर मेरे साथ आपको नोट करते जाना है, तब जाकर आप सीखिएगा। त्रिकोणमिति में आज के बाद आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। ठीक है, त्रिकोणमिति, त्रि मतलब तीन, कोण मतलब कोण, मिति मतलब माप, यानी त्रिकोणमिति का शाब्दिक अर्थ अगर निकाला जाए तो ये होता है तीन कोणों की माप। और तीन कोण की अगर बात करें तो वो पाया जाता है त्रिभुज में। तीन कोण कहां पाया जाता है? त्रिभुज में। तो त्रिभुज में भी हम त्रिकोणमिति के अंतर्गत अध्ययन करते हैं समकोण त्रिभुज के बारे में। किसके बारे में? समकोण त्रिभुज के बारे में, है ना। ये समकोण त्रिभुज क्या होता है? तो वैसा त्रिभुज जिसका एक कोण 90 डिग्री का हो, जिसका एक कोण 90 डिग्री का हो। पहले बारीकी से समझ लीजिएगा, उसके बाद ही आगे की कहानी हम करेंगे। जिसका एक कोण 90 डिग्री का हो वह कहलाता है समकोण त्रिभुज। कोई भी त्रिभुज हो उसमें तीन भुजाएं होती है, नहीं तीन भुजाएं होती है, लेकिन खास तौर से समकोण त्रिभुज में ये तीनों भुजा जो होता है उसका तीन नाम दिया गया है। ठीक है, सपोज मान लिया जाए कि यह समकोण त्रिभुज ए बी सी है। देखिए समझते जाइएगा, है ना, बहुत बढ़िया लगेगा आगे, बस पांच मिनट कष्ट करिए।
समकोण त्रिभुज ए बी सी है ना, इसमें तीन भुजा है, तो समकोण त्रिभुज में तीनों भुजाओं का खास तौर से तीन नाम दिया गया है। 90 के जो सामने वाली भुजा है ना, जो सबसे बड़ी भुजा होता है, यह सबसे बड़ी भुजा होता है, सबसे बड़ी भुजा होता है, इसको कहा गया है कर्ण। इसको क्या कहा गया है? कर्ण, हाइपोटेनस, कर्ण, ठीक है। सबसे जो बड़ी भुजा होता है, जो 90 के सामने होता है, वह कहलाता है कर्ण। और ये दोनों जो भुजा बच गया उसमें से एक लंब होता है और दूसरा होता है आधार। एक लंब होता है, है ना, परपेंडिकुलर यानी कि लंब, पी से इंडिकेट करते हैं इसको, और दूसरा होता है आधार यानी कि बेस। गौर से समझिएगा, आधार यानी कि बेस, क्लियर है। आधार कौन होता है, लंब कौन होता है, तो वो डिपेंड करता है, है ना, ये त्रिभुज के कोण पर। कोई भी तीनों भुजा का तीन नाम दिया गया है तो इसके कोने के आधार पर दिया गया है। जो 90 डिग्री के सबसे बड़ा कोण 90 हुआ, जो 90 के सामने जो होता है वह कहला जाता है कर्ण, वह कहला जाता है कर्ण। और अगर हम कोण सी की बात करें, मान लो कोण सी को हम थीटा कह दें, तो थीटा के सामने की जो भुजा होगी, यानी ए और सी में, कोण बी के सामने तो कर्ण हो ही गया, कोण ए और सी में जिस कोण का नाम लीजिएगा, है ना, उस कोण के सामने वाली भुजा, सामने वाली भुजा, सामने वाली भुजा आपका कहलाएगा लंब, ठीक है। थीटा के सामने वाले भुजा क्या कहलाएगा? लंब। यानी इसको हम कह सकते हैं यहां पे कि कोण सी के लिए, कोण सी के लिए, ये कोण सी है ना, कोण सी के लिए, के लिए अगर लंब की बात किया जाए कि कोण सी के लिए लंब कौन है, तो यहां पे ध्यान दीजिए, ये है कोण सी, तो कोण सी के लिए लंब कौन है, तो इसके सामने की भुजा कौन हो गया? ए बी। ए बी क्या हो गया? लंब हो गया। ए बी यहां पे क्या हो जाएगा? लंब। उसी ढंग से अगर कहे कि भैया बता दो कि कोण ए के लिए लंब कौन है, कोण ए के लिए लंब कौन है, हम तो बिल्कुल बेसिक से बताएंगे भैया, ध्यान देना है। तो कोण ए के सामने भुजा देखिए, कोण ए के सामने भुजा देखिए कौन है? बीसी। तो कोण ए के लिए लंब कौन हो जाएगा? बीसी हो जाएगा। हमें लगता है ये लंब के बारे में समझ गए। अब समझना है आधार के बारे में। तो आधार भैया कोण से सटा हुआ भुजा, गौर से समझिएगा, कोण से संलग्न भुजा या सटा हुआ भुजा, सटा हुआ भुजा, सटा हुआ भुजा। भैया कोण का मतलब कौन? जिस कोण के बारे में हम कह रहे हैं। मान लो अगर हम कोण सी की बात करें तो कोण सी के लिए आधार की बात करेंगे तो कोण सी के लिए आधार कौन होगा? तो देखो कोण सी से दो भुजा सटा हुआ मिलेगा, एक तो आपका कर्ण है ही, बड़का भुजा तो कर्ण है ही, और दूसरा सटा हुआ भुजा कौन है? बीसी। तो यही हुआ आधार। कोण सी के लिए आधार इससे जुड़ा हुआ भुजा, एक तो कर्ण निखर ही जाएगा सामने, है ना। तो आधार कौन होगा? जो जिस कोण का नाम ले रहे हैं उससे सटा हुआ जो भुजा होगा। तो कोण सी से सटा हुआ भुजा कौन है? बीसी। तो कोण सी के लिए आधार हो जाएगा बीसी।
उसी ढंग से अगर आपसे कोई कह दे कि भैया बता दो कि कोण ए के लिए, कोण ए के लिए आधार कौन होगा, कोण ए के लिए आधार कौन होगा, तो देखो कोण ए से ये भुजा सटा हुआ है, ये तो कर्ण है ही, तो इससे दूसरा सटा हुआ भुजा कौन है, ए बी। तो कोण ए के लिए आधार कौन हो जाएगा, ए बी। यानी तीन बात हमें समझ में आया कि समकोण त्रिभुज में तीनों भुजाओं का तीन नाम दिया गया है, एक को कर्ण कहा गया है, बाकी दोनों में से एक लंब होगा तो दूसरा आधार होगा, दूसरा लंब होगा तो पहला आधार होगा। हमें लगता है ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अब यहां पे थोड़ा सा मेरा प्रश्न का उत्तर दीजिएगा, थोड़ा सा रुकिएगा, जाइएगा नहीं, आराम से रिलैक्स में कॉपी लेकर बैठिएगा, बहुत मजा आएगा आगे, है ना। यहां पे हमें एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, अगर ये एक समकोण त्रिभुज है जिसका नाम भैया हम दे दें पी क्यू आर, यह कोण 90 डिग्री का दे दें। सबसे पहले आपसे मैं सवाल करूं कि भैया कर्ण भैया कौन है, हमको बता दो कर्ण कौन है, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। बिल्कुल रिलैक्स मूड में, जैसे क्लास में पढ़ते हैं ऑफलाइन क्लास में, उसी ढंग से आपको जवाब देना है लिखकर। अगर पूछूं कि है ना समकोण त्रिभुज पी क्यू आर में कर्ण कौन है, तो आप क्या कहिएगा, जल्दी आंसर दीजिए, जल्दी बताइए, जल्दी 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 बताइए, कर्ण कौन है, कर्ण कौन है, कोण क्यू के लिए, सॉरी पी क्यू आर में कर्ण कौन है, कर्ण कौन है, आंसर दीजिए। पी आर, बिल्कुल सही, पी आर नहीं तो देखो कर्ण यानी कि 90 के सामने वाली भुजा, कर्ण यानी कि 90 के सामने वाली भुजा कौन होगा भैया, पी आर। बिल्कुल आप हमसे जुड़कर क्लास करिएगा तब मजा आएगा। अब अगर आपसे हम सवाल करूं कि भैया बता दो कोण पी के लिए, कोण पी के लिए बिना कोण का नाम लिए हुए लंब आधार की बात हम नहीं करेंगे, कोण पी के लिए भैया हमको बता दो कि लंब कौन है, जल्दी बताओ कोण पी के लिए, कोण पी के लिए लंब, जल्दी, कोण पी ये है ना, इसके लिए लंब कौन है, कोण पी के लिए लंब कौन है, जल्दी बताइए, कोण पी के लिए लंब कौन है, कोण पी के लिए लंब कौन है, लंब कौन है, कोण पी के लिए लंब कौन है, लंब, लंब का मतलब होता है कोण के सामने वाली भुजा, कोण के सामने, लंब का मतलब होगा कोण के सामने वाली भुजा, कोण के सामने वाली, है ना, मेरे सामने वाली खिड़की में, याद है ना, कोण पी के सामने वाली भुजा कौन होगा, कौन होगा, कौन होगा, सबका उत्तर आ रहा है क्यू आर, यानी कोण पी के लिए लंब होगा क्यू आर, कोण पी के लिए लंब कौन हो जाएगा, क्यू आर। और अगर आपसे हम सवाल कर दूं कि कोण पी ए के लिए भैया हमको बता दो कि आधार कौन होगा, कोण पी के लिए आधार कौन होगा, जल्दी जल्दी आंसर दीजिएगा, कोण पी के लिए आधार कौन होगा, कोण पी के लिए आधार कौन होगा, तो बहुत सा विद्यार्थी उत्तर दे रहे हैं, जल्दी बताइए, क्यू आर, हाँ, क्यू आर तो लंब हो गया, आधार कौन होगा? तो याद रखिएगा आधार का मतलब यहां पे हुआ है ना कोण से सटा हुआ भुजा, कोण से सटा हुआ भुजा, सटा हुआ, कोण से सटा हुआ, संलग्न, है ना। एगो तो ई वाला कर्ण आपका हमेशा स्थिर ही रहेगा, ये दोनों भैरी करेगा। तो आधार बताइए, आधार पी क्यू, पी क्यू बिल्कुल सही। कौन पी का नाम लिया है तो कौन पी से सटा हुआ भुजा दो गो तो है ही है, एगो ई है एगो ई है, तो ये तो कर्णे है, तो ये बच गया, ये क्या बच गया भैया? आधार बच गया। तो कहेंगे आधार कौन हो जाएगा? पी क्यू। आधार कौन हो जाएगा? पी क्यू। जल्दी में उत्तर दीजिएगा, थोड़ा सा जल्दी में उत्तर हमें दीजिएगा कि अगर आपसे सवाल कर दे कि कौन आर के लिए, कौन आर के लिए जल्दी बताइए लंब कौन होगा, कौन आर के लिए लंब कौन होगा, कौन आर के लिए लंब कौन होगा, तो आर के सामने वाले भुजा यानी कि पी क्यू कौन होगा? पी क्यू। अगर पूछ दे कि कौन आर के लिए आधार कौन होगा, आधार कौन होगा, तो आप कहिएगा कि कौन, कौन आर के लिए, सॉरी कौन आर के लिए आधार कौन होगा, तो ये वाला तो कर्ण हो ही गया है ना, और दूसरा ये वाले से सटा हुआ है, ये कौन से दुए गो भुजा तो सटा हुआ है ही, तो ये गो तो कर्ण फिक्स है वो, और दूसरा सटा हुआ भुजा कौन है? क्यू आर, तो यहां पे आधार हो जाएगा क्यू आर, यानी भैरी करेगा। अब समझिए आगे, अब समझिए आगे, यहां पे कोई भी समकोण त्रिभुज में, कोई भी समकोण त्रिभुज में है ना, एगो तो 90 वाला भुजा आपका कर्ण हो ही गया, और दूसरा दो भुजा कौन होता है? लंब और आधार। दूसरा कौन होता है? लंब। अगर ठिट्टा कोण की बात करें तो ठिट्टा के सामने वाली भुजा लंब हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? आधार हो जाएगा। आप पढ़े होंगे इसका एक फॉर्मूला कि कर्ण बराबर या कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, पढ़े हैं या नहीं पढ़े हैं ज्यामिति में? ज्यामिति में यानी इससे हम कह सकते हैं कि अगर कर्ण का मान निकालना हो तो अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, हम बेसिक से बता रहे हैं भैया। दूसरा यहां पे अगर लंब निकालना हो, अगर लंब निकालना हो तो अंडर रूट क्या होगा भैया? कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर। और अगर हमें आधार निकालना है, अगर हमें आधार निकालना है तो क्या होगा? कर्ण स्क्वायर, कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर। यानी इससे एक बात तो साफ नजर आ गया कि ये तीनों में से कर्ण, लंब और आधार तीनों में से कोई दो का मान प-, मान पता हो जाए तो तीसरा का मान निकाल लेंगे। यानी लंब और आधार पता हो जाए तो ये फार्मूला से कर्ण निकाल लेंगे, और कर्ण और आधार पता हो जाए तो ये फार्मूला से लंब निकाल लेंगे, और अगर लंब और कर्ण पता हो जाए तो ये फार्मूला से आधार निकाल लेंगे। क्लियर है? साथ ही साथ यहां पे एक बात और याद रखिएगा, है ना, समकोण त्रिभुज में ही, समकोण त्रिभुज में ही लंब आधार कर्ण, कर्ण स्क्वायर बराबर कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर बरा, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर जो होता है उसको हम ट्रिपलेट कहते हैं, ट्रिपलेट कहते हैं। ट्रिपलेट बनता कैसे है, ट्रिपलेट बनता कैसे है, तो याद रखिएगा ट्रिपलेट बनता कैसे है समकोण त्रिभुज में, है ना। तो यहां पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, आप पढ़े हैं कि क्या कि A square minus B square two A B, A square plus B square एक पाइथागोरस त्रिक है, पाइथा, पाइथागोरस त्रिक, त्रिक यानी कि ट्रिपलेट, यानी ये दोनों के वर्गों का योग इसके वर्ग के बराबर होता है। याद रखिएगा ये दोनों के वर्गों का योग इसके वर्ग के बराबर होता है। यदि b का मान एक ले लिया जाए, b का मान एक ले लिया जाए तो आपका यहां पे मिल जाएगा a square minus O one, ये मिल जाएगा टू ए और ये मिल जाएगा a square plus O one. Clear है भैया? तो कहीं ना कहीं ये जो आपको मिलाना यह एक ट्रिपलेट है, यह एक ट्रिपलेट है, यानी ये दोनों के वर्गों का योग इसके वर्ग के बराबर होगा। यह भी ट्रिपलेट है, ये तीनों भी ट्रिपलेट है। क्वेश्चन बहुत बार पूछा, इस पे हम बताएंगे क्वेश्चन, है ना। और इसमें b का मान अगर हम एक ले लिए तो यह भी एक ट्रिपलेट है। अब सुनिए काम के बात, अब सुनिए काम की बात, यदि a का मान एक से बड़ा लिया जाए, a से बड़ा लिया जाए, यानी कि a का मान अगर आप दो ले ले, a का मान दो ले तो क्या निकलेगा सो बताइए। तो दो दूनी चार में से एक गया तीन, है ना, दूर किएगा तो दो दूनी चार, फिर दो लीजिएगा तो दो दूनी चार एक पांच। कहीं ना कहीं यह एक ट्रिपलेट है, कहीं ना कहीं यह एक ट्रिपलेट है, क्योंकि तीन स्क्वायर प्लस चार स्क्वायर बराबर पांच स्क्वायर होता है। देख सकते हो तुम, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस, यानी यह जो तीन चार पांच है वह एक समकोण त्रिभुज की तीनों भुजाओं को इंडिकेट करता है, समकोण त्रिभुज के तीनों भुजाओं को इंडिकेट करता है। इसी से दूसरा हम बना सकते हैं, है ना, दूसरा हम बना सकते हैं, अगर इसको डबल कर दिया जाए, डबल, तो तीन दूनी छह, चार दूनी आठ, पांच दूनी दस, यह भी एक ट्रिपलेट होगा। अभी आपको माथा धर रहा होगा लेकिन टेंशन मत लीजिए, बहुत जल्द दूर हो जाएगा। तीसरा, इसको तिगुना कर दिया जाए तो तीन तिया नौ, चार तिया बारह, पांच तिया पंद्रह, इस ढंग से जितना चाहो तुम ट्रिपलेट निकाल सकते हो। कभी कभी क्वेश्चन आपको मिल जाएगा कुछ ढंग से, है ना, कह देगा कि ये है पंद्रह, ये है बारह, तो इसका मान क्या होगा। तो इसके मान निकालने के लिए आप फार्मूला लगाते हैं कि आधार बराबर अंडर रूट कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर। लेकिन अगर ट्रिपलेट याद है तीन चार पांच, तीन चार पांच, तीन चार पांच ट्रिपलेट है, तो गौर से देखिए ये पांच का तीन गुना है और ये चार का तीन गुना है। और आप जानते हैं, है ना, पांच चार तीन एक ट्रिपलेट होता है, तीन चार पांच, तीन चार पांच एक ट्रिपलेट होता है, तो पांच गुना पंद्रह, चार गुना बारह, तो तीन दूना क्या होगा भैया, छह। ये वाला भुजा की लंबाई कितना होगा, छह। अभी इसको रहने दीजिए, यहीं पे, यहीं पे रहने दीजिए। ये बात समझ में आया? अगर आया तो थोड़ा सा और रुक जाइए, थोड़ा सा ट्रिपलेट निकालने के लिए यही फॉर्मूला होता है। इस पर ए का मान एक से बड़ा लेना है, दो लीजिएगा तो ट्रिपलेट निकलेगा, तीन लीजिए, चार लीजिए, पांच लीजिए, ए का मान छह लीजिए, उसके बाद अपने घर पे प्रैक्टिस कर लीजिएगा, बहुत सारा ट्रिपलेट निकल जाएगा। आगे बढ़िए, अब काम की बात आते हैं सीधे त्रिकोणमिति में। अब आते हैं त्रिकोणमिति में, पहले तो आपका है ना कुछ बेसिक था, ध्यान दीजिएगा। आपने कहा कि समकोण त्रिभुज में तीन भुजा का तीन नाम दिया गया है भैया, एक है कर्ण, एक है लंब, एक है आधार। और ये भी आपने बोला कि लंब, कर्ण, लंब, आधार बिना कोण का संभव नहीं है, बिना कोण का संभव नहीं है। अब आपसे मैं पूछूं कि ये तीनों में से दो दो का अनुपात बनाओ, इन तीनों में से दो दो का अनुपात बनाओ तो कितना अनुपात बनेगा, जल्दी उत्तर दीजिए। तो आप कहेंगे, क्या कहेंगे पता नहीं, लेकिन हम बनाकर देखते हैं। पहला अनुपात यहां पे बनेगा लंब और कर्ण का, लंब बटा कर्ण। दूसरा अनुपात आधार और कर्ण का बन सकता है, नहीं तो आधार बटा कर्ण। और तीसरा अनुपात बन सकता है लंब और आधार का, तो हम कहेंगे लंब बटा आधार। इसी ढंग से अगर इसको उल्टा कर दिया जाए तो एक अनुपात और मिल जाएगा, वो हो जाएगा कर्ण बटा लंब। ध्यान से आप समझिएगा भैया, इसका उल्टा कर दीजिएगा तो एक निकल जाएगा कर्ण बटा आधार, और इसका उल्टा कर दीजिएगा तो आपका निकल जाएगा आधार बटा लंब। यानी कि अगर ये तीनों भुजा को, समकोण त्रिभुज के तीनों भुजा को लंब आधार कर्ण में से दो दो भुजा लेकर अगर आप रेशियो में कन्वर्ट करते हैं तो एक दो तीन चार पांच छह, छह रेशियो मिलेगा, है ना। और जानते हैं, आपको पता है ना कि लंब, आधार या कर्ण बिना कोण देखे हुए बताना संभव नहीं है। अगर आपसे कहूं कि यह एक समकोण त्रिभुज है, आप ही बताओ, अगर मैं कहूं कि यह एक समकोण त्रिभुज है तो बताइए कि कर्ण कौन है, क्या आप बता पाइएगा? नहीं बता पाइएगा जब तक कि ये आप डिक्लेयर ना कर लें कि इसको में कौन कौन 90 डिग्री है। अगर यह को 90 डिग्री है तभी कह पाइएगा कि 90 के सामने वाली भुजा कर्ण है। उसी ढंग से लंब की बात करूं कि इसमें लंब कौन है तो आप जरूर बोलिएगा कि सर पहले बताइए कि किस कोण के लिए आप लंब पूछ रहे हैं।
है ना। अगर कोण का हम नाम बताएंगे तो आप कहेंगे कोण है, अगर ये वाला कोण कह रहे हैं तो इसके सामने वाला लंब होगा, यानी बिना कोण का, बिना कोण का लंब आधार कर्ण, लंब आधार कर्ण का कोई अस्तित्व नहीं है, हम नहीं बता पाएंगे। अतः यह रेशियो जो हम लिखे हैं अभी गलत है, अभी गलत है। लंब बटा कर्ण को साथ कोण आना चाहिए, ध्यान दीजिएगा यार। लंब और कर्ण का जो रेशियो हुआ ना, इसी को हम कहते हैं साइन थीटा। इसको कहा गया त्रिकोणमिति में साइन थीटा। थीटा का मतलब जिस कोण का आप नाम पुकारने वाले हैं, साइन थीटा। आधार और कर्ण का जो अनुपात निकला उसको कह दिया गया कॉस थीटा। लंब और आधार का जो रेशियो निकला इसको कह दिया गया टेन थीटा। और उसी ढंग से यहां पे गौर करिए, इसका जो लंब कर्ण का उल्टा जो था कर्ण बटा लंब, उसको कह दिया साइन का उल्टा, है ना, इसको कह दिया गया कॉसेक थीटा, है ना। टेंशन नहीं लेना है। कॉस का जो उल्टा हुआ आधार बटा कर्ण का उल्टा, कर्ण बटा आधार, इसको कह दिया गया कॉस का उल्टा सेक थीटा। और लंब बटा आधार का उल्टा जो लिखे थे आधार बटा लंब, इसको कह दिया टेन का उल्टा कॉट थीटा। यानी हम आपको सिर्फ इतना ही सी बात बताना चाहते हैं कि समकोण त्रिभुज के तीनों भुजा में दो दो को लेकर अगर आप रेशियो निकालेंगे तो टोटल एक दो तीन को निकलेगा और तीन को इसको उलट देने के बाद निकलेगा, टोटल छह रेशियो निकलेगा, जिसको कहा गया त्रिकोणमितीय निष्पत्तियां या अनुपात। त्रिकोणमितीय, त्रिकोणमितीय है ना, निष्पत्तियां, निष्पत्तियां या अनुपात, त्रिकोणमितीय निष्पत्तियां या अनुपात, यही हमारा त्रिकोणमिति का पहला टॉपिक हुआ, है ना। तो आपको याद रखना है साइन बराबर लंब बटा कर्ण, कॉस बराबर आधार बटा कर्ण, टेन बराबर लंब बटा आधार। इसका उल्टा अगर देखा जाए, इसका उल्टा ये हो गया साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस का उल्टा सेक, टेन का उल्टा कॉट। यानी साइन बराबर लंब बटा कर्ण, तो साइन का उल्टा कॉसेक बराबर कर्ण बटा लंब। क्लियर है। उसी ढंग से कॉस का उल्टा सेक, कॉस बराबर आधार बटा कर्ण, तो सेक बराबर इसका उल्टा कर्ण बटा आधार। उसी ढंग से टेन का उल्टा कॉट, टेन बराबर अगर लंब बटा आधार तो कॉट बराबर इसका उल्टा यानी आधार बटा लंब। ये शेवो आपको कंठस्थ याद चाहिए, ये शेवो आपको कंठस्थ याद चाहिए, तब जाकर आगे की कहानी हम कर पाएंगे। ठीक है भैया, अब हम बात करते हैं, है ना, गजब क्लास सर जी, फर्स्ट क्लास है मेरा, कोई बात नहीं, अभी मजा तो नहीं आने वाला है, मजा तो जब त्रिकोणमिति में आगे बढ़ेंगे ना स्टेप बाय स्टेप तब आएगा, है ना, ये तो सब लोग जानते हैं, तो थोड़ा सा ऑल बॉल टाइप का लग रहा होगा, तो इसको नोट कर लीजिएगा, इसको याद कर लीजिएगा। सबसे पहला काम, अब वो करता क्या है, यहां पे करता क्या है कि एक दो तीन चार पांच छह गो निष्पत्तियां हैं, छह में से किसी एक का मान दे देगा। जैसे वो कह देगा यहां पे, जैसे वो कह देगा, क्वेश्चन बना देगा कि यदि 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 साइन थीटा बराबर है ना तीन बटा पांच हो तो, तो tan थीटा का मान क्या होगा, मतलब इसमें से किसी एक का मान दे देगा और बाकी पांचों का मान या पांचों के व्यंजक के रूप में बनाकर मान आपसे पूछ लेगा। तो करना क्या है, किसी एक का मान दिया, इसका मतलब समझिएगा कि ये तीनों भुजा में, ये तीनों भुजा में दो भुजा का मान दे दिया और तीसरा का मान हम तो जानते ही हैं, ट्रिपलेट की मदद से निकालना या ये वाला फार्मूला से निकालना। करना क्या है, कुछ भी नहीं करना है, क्लियर है। जैसे अब यहां पे हमको साइन थीटा का मान दे दिया, हमें पता है साइन थीटा बराबर क्या होता है भैया, लंब बटा कर्ण, यानी कहीं ना कहीं ये लंब दे दिया तीन, कर्ण दे दिया पांच, है ना। तो क्या आधार आपका नहीं निकल जाएगा, तीन चार पांच ट्रिपलेट होता है, लंब तीन तो आधार चार और कर्ण कितना होगा पांच। तो tan थीटा बराबर लंब बटा आधार, आप आंसर निकाल लीजिएगा, लंब है आपका तीन, आधार आपका चार, यानी तीन बटा चार मेरा आंसर होगा। कोई बात नहीं, आगे सीधे आते हैं क्वेश्चन पर, यहां पर ध्यान दीजिए। जैसे क्वेश्चन में क्या कह डाला है, ये कह डाला है कि साइन थीटा बराबर चार बटा पांच हो, यानी साइन थीटा का मान देने का मतलब समकोण त्रिभुज में तीनों को तो भुजा होता है, तीनों भुजा होता है, लंब आधार कर्ण, और साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण, लंब बटा कर्ण, यानी इसका कहने का मतलब कि लंब चार है, कर्ण पांच है, तो बचा कौन भैया, आधार, आधार बचा कौन भैया, आधार। तो क्या आधार आप नहीं निकाल लेंगे, फार्मूला से भी निकाल लेंगे, और ट्रिपलेट का ज्ञान है तो ट्रिपलेट से भी निकाल लेंगे, क्योंकि तीन चार पांच एक ट्रिपलेट होता है नहीं। तो देखो चार आपका लंब यहां पे दिया हुआ है, पांच आपका कर्ण दिया हुआ है, तो आधार भैया कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। अगर बाय चांस ये चीज आपको याद नहीं है, ट्रिपलेट पर नहीं बैठ रहा है, तब आप ऐसे भी तो कर सकते थे ना कि आधार बराबर अंडर रूट कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर, इस पर है ना कर्ण पांच रखते, लंब चार रखते, हल करते, आपका उत्तर तीन आ जाता। इसके बाद किसी एक निष्पत्ति का मान दे दिया, यानी कि समकोण त्रिभुज के तीनों भुजा दे दिया, जब तीनों भुजा दे दिया तो किसी का भी मान निकाल सकते हैं, किसी का भी पूछ सकता है। जैसे प्रश्न में हमसे पूछ डाला है तो भैया बता दो कि कॉस थीटा का मान क्या होगा, तो कॉस थीटा बराबर आधार बटा कर्ण होता है, अभी हम लोग पढ़े हैं, याद ना होगा तो कॉपी सामने रखकर उसको देखिए याद करिए। आधार कितना है तीन, कर्ण कितना है भैया, तो कहेंगे कर्ण भैया पांच है, तो तीन बटा पांच मेरा आंसर हुआ, बी ऑप्शन मेरा सही हुआ। हाँ बिल्कुल इजी है, बहुत कुछ आप लोग को इजी लग रहा होगा, धीरे धीरे आपका लेवल, जैसा कि हम आपका ऊपर में क्या कहते हैं उसको थंबनेल लगाए हैं, उसमें लिखे हैं जीरो टू हाई लेवल, है ना, यानी कि अंत तक बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था। अगला क्वेश्चन आंसर भी आप दीजिएगा, अगला क्वेश्चन का आंसर भी आप दीजिएगा, बिल्कुल वही क्वेश्चन है, ठीक है। हम थोड़ा सा आपको हम समझाना चाह रहे हैं यहां पे, सिर्फ समझाने के लिए ये इतना हम क्वेश्चन भी लाए हैं। चलिए यहां पे इस क्वेश्चन को देखकर बताइए, ये कहता है कि tan थीटा बराबर तीन बटा चार, तो भैया बता देना है आपको कि three cos theta minus four cos cube theta का मान क्या होगा। ये आपका क्वेश्चन है। अभी हम फार्मूला नहीं पढ़े हैं, अभी बेसिक तरीका से आपको बनाना है। गौर से यहां पे समझिएगा। टेन थीटा बराबर क्या होता है, तो कहेंगे लंब बटा आधार होता है, यानी लंब यहां पे तीन, आधार यहां पे चार, भैया बच गया कर्ण, तो हम जानते हैं तीन चार पांच ट्रिपलेट होता है, तीन चार पांच ट्रिपलेट होता है, यानी कि लंब अगर तीन है तो आधार आपका चार होगा, कर्ण आपका कितना होगा, पांच होगा, यानी लंब आधार कर्ण तीनों पता हो गया, तो किसी का भी मान निकाल सकते हैं। कॉस थीटा, कॉस थीटा का मतलब होता है आधार बटा कर्ण, ये सबको पता है नहीं, आधार बटा कर्ण। अब आप ही बताओ कि तीन गुना आधार बटा कर्ण, आधार है चार, कर्ण है पांच, तो चार बटा पांच नहीं लिख सकते हैं क्या, है ना। आगे यहां पे बढ़ेंगे तो कॉस थीटा बराबर आधार बटा कर्ण, यानी चार बटा पांच का क्यू, चार बटा पांच का क्यू, यानी लिख ही देते हैं चार बटा पांच का क्यू, ऐसा नहीं लिख सकते हैं क्या। अब इसको अगर आप हल करेंगे, इसको अगर हल करेंगे तो हो जाएगा बारह बटा पांच माइनस चार चौ सोलह चौ चौसठ चौ या सोलह दो सौ छप्पन बटा पच्चीस। क्लियर है भैया। इसको हल करेंगे तो हो जाएगा माइनस में 125 होगा, नहीं 125। तो इसको हल करेंगे तो लघुत्तम हो जाएगा 125, 25 से इसको गुणा करिएगा तो पच्चीस दूनी पचास के शून्य बाकी पाँच है ना, ये 30 हो जाएगा। इतना माइनस दो सौ छप्पन, इसको और हल करिएगा तो हो जाएगा चौवालीस बटा एक सौ पच्चीस, जो आपका प्रश्न का जवाब होगा। ठीक है, एक सौ चौवालीस बटा सॉरी चौवालीस बटा पच्चीस, यानी कि बी ऑप्शन क्या आपका सही नहीं होगा? हाँ बी ऑप्शन, कहीं कोई दिक्कत किन्हीं को बता दीजिए। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर, अब आपके लिए सब है, अब आपके लिए सब क्वेश्चन है, अब आपके लिए सब क्वेश्चन है, ठीक है, जल्दी जल्दी बनाइए। ये कहता है कि tan थीटा बराबर एक, तो इतना का मान क्या होगा। गौर करिएगा, हम यहां पे ध्यान से समझिएगा, इसको दो तरीके से आप बना सकते हैं। सबसे पहला तरीका, जब आगे हम है ना बेसिक रिलेशन जो पढ़ेंगे सेवो निष्पत्तियां में, तब जैसे देखो यहां पे ये दे रखा है tan थीटा बराबर एक, ये दे रखा है, आ इसका हमसे मान पूछा है, इसका हमसे क्या पूछा है, मान, है ना। तो इसका एक तरीका आपका निकालने का है, जैसे पहले आप निकाले, तो अभी अभी वाला तरीका पहले सीखिए, है ना, उसके बाद वो सीखेंगे। तो पहला तरीका बहुत से विद्यार्थी करेंगे क्या कि साइन थीटा बटा कॉस थीटा, टेन बराबर क्या होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा, साइन का मान एक, कॉस का मान एक, एक बटा एक भी कर सकते हैं, यानी साइन के स्थान पर एक और कॉस के स्थान पर अगर एक रख दिया जाए तो मेरा उत्तर आ जाएगा, यानी एक माइनस दो बटा एक प्लस तीन यानी माइनस एक बटा चार। इस हिसाब से पहला उत्तर मेरा क्या होगा, सही होगा। लेकिन रुक जाइए, रुक जाइए, हम यहाँ पे सीख रहे हैं, हम यहाँ पे सीख रहे हैं थोड़ा सा, अतः सीखने वाला कला को हम डेवलप करें, पहले पहले सीखने वाला कला को हम डेवलप करें। ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, तो भैया यहाँ पे ध्यान दीजिए, हम जानते हैं tan थीटा बराबर एक, एक का मतलब क्या होता है, एक बटा एक। टेन थीटा बराबर होता क्या है, तो कहेंगे लंब बटा आधार होता है, यानी लंब है एक, आधार है एक, यानी कर्ण कितना होगा, तो कहेंगे लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, यानी एक स्क्वायर प्लस एक स्क्वायर यानी रूट टू, यानी लंब आधार और कर्ण दोनों पता हो गया। अब यहां से अगर इसकी मान हम निकालना चाहें तो क्या होगा, उसको निकालें। साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, लंब है एक, कर्ण है रूट टू, यानी एक बटा रूट टू माइनस दो गुने कॉस थीटा बराबर आधार बटा कर्ण, यानी एक बटा रूट टू, गौर से समझिएगा, बटा साइन थीटा आप निकाल चुके एक बटा रूट टू, तीन गुने कॉस थीटा एक बटा रूट टू। अगर इसको हल करिएगा तो ऊपर में टू टू लघुत्तम हो जाएगा, एक माइनस दो यानी कि माइनस एक, नीचे में आइए तो रूट टू लघुत्तम हो जाएगा, ऊपर में हो जाएगा तीन एक चार, आपका रूट टू रूट टू कट जाएगा, यानी आ जाएगा माइनस एक बटा चार, जो आपका प्रश्न का जवाब होगा, पहला उत्तर सही होगा, है ना। अभी हम यही पढ़े हैं, लेकिन जब आगे के क्लास में हम पढ़ेंगे तो इसको हम ऐसे देखेंगे, इसको हम ऐसे देखेंगे कि tan थीटा बराबर एक, एक का मतलब एक बटा एक, tan थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा, यानी कि साइन थीटा एक तो कॉस थीटा भी एक होगा, यानी साइन का मान एक और कॉस का मान एक यहां पे अगर हम पुट कर दें यहां पे तो क्या होगा, एक माइनस दो बटा एक प्लस तीन यानी माइनस एक बटा चार, इतना ही में मेरा आंसर निकलकर सामने आ जाएगा, यानी पहला उत्तर मेरा क्या होगा, सही होगा। तो ये बेसिक है, बेसिक हमारे पास होनी चाहिए। उसके बाद जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो इसमें नया कंसेप्ट भी लगना स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर है भाई, समझ में आ रहा है कि हम यूं ही बकते जा रहे हैं? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए भाई, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, हाँ या ना? पहले कमेंट दीजिए तब आगे चलते हैं। इसका pdf टेलीग्राम पर हम भेज दिए हैं, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आप लोग से पूछने का बारी आ गया है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, आंसर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर चार।
सेम टू यू, जल्दी बताइए, आपका कमेंट्स नहीं देख रहे थे भैया, अब देखना स्टार्ट किए हैं, जल्दी बताइए। कहता है कि फाइव टेन थीटा बराबर चार, यानी कि टेन थीटा बराबर चार बटा पांच हो तो इतना का मान क्या होगा। ये मेरा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है मेरा। ए ए ए बता रहे हैं, एक बटा सात बता रहे हैं, है ना। अद्भुत गुरुदेव जी आ रहा है, हाँ आज पहली बार समझ आया सर, बहुत अच्छा से। चलिए यहां पे गौर करिए, है ना। यहां पे अगर बेसिक तरीका निकालना चाहते हैं तो लंब बटा आधार करके भी आप निकाल सकते हैं भैया, लंब बटा आधार करके भी निकाल सकते हैं, और नहीं तो हमें पता है टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटा कॉस थीटा होता है, आगे हम पढ़ेंगे। इसका मान दे रखा है चार बटा पांच, टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा। देखो साइन का मान चार, कॉस का मान कितना हो गया पांच, जहां जहां साइन है वहां वहां चार रख दो और जहां जहां कॉस है वहां वहां पांच रख दो, है ना। और हल कर कर देख लो तो आपका आंसर आ जाएगा, है ना, पांच चौ बीस माइनस पंद्रह बटा बीस प्लस पंद्रह, है ना, आपका आंसर आएगा पांच बटा पैंतीस, यानी कि एक बटा सात, है ना। ऐसे आप बना लोगे इसको एक बटा सात। दूसरा तरीका आपको पता है कैसे निकालेंगे, तो लंब बटा आधार करके, लंब बटा आधार, लंब चार आधार पांच, कर्ण निकाल लेंगे। जब तीनों निकल जाएगा तो साइन और कॉस का मान निकाल के पुट कर देंगे, हल करेंगे, आंसर आ जाएगा। इससे थोड़ा लंबा होगा, है ना। एक बटा सात पहला उत्तर सही होगा, पहला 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 होगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, इसका उत्तर दीजिए, ठीक है ना। यहां पे कह रखा है कि टेन थीटा बराबर चार बटा तीन हो तो इतना का मान क्या होगा। <clears throat> देखिए जल्दी बताइए भाई, समय कम लीजिएगा, आंसर दीजिएगा, जल्दी बताइए। धीरे धीरे आपका लेवल है ना ऊपर भी होते जाएगा, टेंशन नहीं लेना है, है ना। अभी रुकिएगा, कम से कम आधा घंटा क्लास करिए, उसके बाद है ना रस निकलना स्टार्ट होगा। ए ए बता रहे हैं, गौर से समझिए, टेन थीटा बराबर होता है लंब बटा आधार, होता है कि नहीं। लंब आपका चार है, आधार आपका तीन है, तो क्या कर्ण निकाला जा सकता है? कर्ण बराबर अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, अथवा दूसरी भाषा में यहां पे आप कह सकते हैं कि भैया तीन चार पांच ट्रिपलेट होता है, तीन चार पांच ट्रिपलेट होता है, यानी अगर लंब तीन है आधार चार है तो क्या कर्ण पांच नहीं होगा, सीधे ऐसे ट्रिपलेट से, या फिर कर्ण बराबर अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर से भी कर्ण निकाला जा सकता है। अब यहां पे हल करिए, Under root one plus cos theta. तो कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटा कर्ण, आधार बटा कर्ण। आधार कितना है भैया? तो कहेंगे आधार है तीन, आधार है तीन, कर्ण कितना निकाले तो कहेंगे पांच, बटा में वन माइनस तीन बटा पांच। इसको और हल करिएगा तो आ जाएगा आठ बटा पांच और नीचे आ जाएगा दो बटा पांच, पांच पांच कट गया, दो चौ आठ भी कट जाएगा, यानी ये आएगा चार। इसको हल करेंगे आपका आंसर आ जाएगा दो, यानी बी ऑप्शन। ध्यान रहे हम प्रैक्टिस नहीं, हम यहाँ पे त्रिकोणमिति सीख रहे हैं, अतः स्लो ही हमें चलना होगा। बिल्कुल सही सबका उत्तर था, लेकिन विपिन का सी आ रहा था, नहीं उत्तर दो होगा भैया। अगला क्वेश्चन डिस्प्ले किया जाए, अगला क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन यहां पर देखिए, रुकिएगा बहुत मजा आने वाला है आगे। चलो इसको बताओ तब जाने, इसको बताओ। ये कह रहा है कि साइन, सॉरी साइन, साइन थीटा बराबर जीरो दशमलव सात, तो भैया आपको बताना है कि कॉस थीटा का मान क्या होगा। जल्दी आंसर दीजिए। साइन थीटा बराबर जीरो दशमलव सात तो कॉस थीटा का मान क्या होगा? जल्दी जल्दी में आंसर दीजिएगा, जल्दी में, ठीक है, है ना। pdf टेलीग्राम के चैनल से आप डाउनलोड कर लीजिए, है ना। क्लास बढ़िया लग रहा है तो लाइक शेयर भी आप जरूर कर दीजिए। गौर से यहां समझिएगा, देखो साइन थीटा लंब और कर्ण का आधार होता है, तो क्या इसको लिखा जा सकता है कि साइन थीटा बराबर दशमलव सात को आप लिख सकते हैं सात बट्टा दस, हाँ या ना। और साइन थीटा बराबर होता क्या है? लंब बटा कर्ण। सारा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। अब यहां पे गौर करिए, है ना, इसके अनुसार लंब हो गया सात, कर्ण हो गया दस, तो क्या आधार आप नहीं निकाल लोगे? अंडर रूट कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर, यानी अंडर रूट इक्यावन। आई बात समझ में। अब यहां पर सोचो, हमें कॉस थीटा का मान निकालना है। कॉस थीटा बराबर आधार बटा कर्ण, आधार है आपका रूट इक्यावन और बटा कर्ण, कर्ण आपका है दस। अब यहां पे ध्यान देना थोड़ा सा और, हम पूरा को अगर हम रूट में लेना चाहें तो इक्यावन तो रूट में है ही, और 10 के बदले अगर 100 लिख दें तो क्या सही होगा? क्योंकि 100 का वर्गमूल निकालेंगे तो रूट के बाहर 10 आ जाएगा, और 10 को अगर रूट में डालना चाहें तो इसको 100 करना पड़ेगा। ऐसा करने से फायदा क्या मिला? तो हम कह देंगे दो अंक के बाद दशमलव डाल दो भैया, ये फायदा मिला, क्योंकि ऑप्शन हमारा इसी रूप में यहाँ पे दे रखा था, सी ऑप्शन मेरा सही होगा, हाँ या ना। ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, छठा का सी, बिल्कुल सही संजीत शर्मा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले किया जाए।
नहीं समझ में आ रहा लगता है आप लोग को भाई, लगता है नहीं समझ में आ रहा, एक बार हो जाए, है ना, लाइक वाला बटन एक बार हो जाए, है ना, टेंशन मत लीजिए, त्रिकोणमिति आज हम समाप्त करेंगे क्योंकि क्लास लंबी चलना है। पानी नहीं पिलाइएगा जी, एक तो सुबह से खाना भी नहीं खिलाए हैं, एक गिलास सत्तू पीकर आप लोग का क्लास ले रहे हैं भैया। चलिए आगे यहां पर देखिए, ये है आपका क्वेश्चन, बहुत मजेदार क्वेश्चन है भैया। ये कहता है कि समकोण त्रिभुज ए बी सी में, ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, आ रहा है अब आपके लिए। कहता है समकोण त्रिभुज ए बी सी में ए बी दो दशमलव पांच, कॉस बी है ना दशमलव पांच, कोण सी नब्बे डिग्री, यानी ये सी जो है आपका नाइन्टी डिग्री है, यानी ये है ए बी सी। अब समझिए, गिलास नहीं है का, एक के तोरा हमको जानवर तुम लोग समझा है जी, हैं। ए बी है दो दशमलव पांच, ये दे रखा है दो दशमलव पांच सेंटीमीटर, क्लियर है। फिर कहता है कॉस बी है दशमलव पांच, ध्यान से यहां समझिएगा, कॉस बी, कॉस बी, तो कॉस बी बराबर होता है, सबको पता है, कॉस बराबर आधार बटा कर्ण होता है कि नहीं, और दशमलव पांच का मतलब पांच बटा दस, इसको काटा जाए तो आ जाएगा एक बटा टू। और ये कोण बी के बारे में कह रहा है, ये कोण बी के बारे में कह रहा है, यानी आपसे ये कह रहा है कि आधार कोण बी के लिए एक है और कर्ण आपका दो है, ये कह रहा है। रखो ना उधर जी। अब यहां पे देखिए कर्ण है आपका दो, ये कर्ण है आपका रेशियो के रूप में दो, आधार आपका ए है, किसके लिए, कोण बी के लिए, कोण बी से सटा हुआ भुजा ये है, यानी ये आधार का मान यहां पे बता रहा है एक, आधार के रूप में। आप ही बताओ, आप ही बताओ कि अगर क-, अ-, अनुपात वाला बात कर रहे हैं, ये अनुपात मान के चलिए इसको, अगर कर्ण दो है आधार एक है तो लंब कितना होगा भैया, तो लंब बराबर होता है कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर, यानी रूट तीन, यानी इसका रेशियो के रूप में हो जाएगा रूट तीन। बात को समझिएगा, बात को समझिएगा। यहाँ पे, यहाँ पे कहा था cos B, cos B, cos B, यानी कॉस का मतलब आधार बटा कर्ण, दशमलव पांच का मतलब एक बटा टू, यानी आधार अनुपात के रूप में एक है, तो कर्ण आपका कितना है भैया, दो है, यानी कि इससे निकालोगे तो लंब कितना होगा भैया, तो अनुपात के रूप में रूट थ्री होगा। ये रेशियो को दर्शाता है, तो कर्ण आपका दो हो गया है ना, आधार आपका एक हो गया, आधार बी का आधार ही ना होगा, और लंब आपका रूट थ्री हो गया, तीनों का रेशियो मेरा निकल गया ना। ये वाला मान आपका वैल्यू के रूप में दिया हुआ है दो दशमलव पांच, तब तो हम कह सकते हैं कि अनुपातिक दो का वैल्यू है दो दशमलव पांच सेंटीमीटर, तो एसी का मान क्या होगा, एसी, एसी मतलब ये वाला का मान आपसे पूछा है, तो एसी का मान क्या होगा, यानी रूट थ्री का मान पूछ रहा है, तो रूट थ्री का मान निकाल दीजिए, यानी दो दशमलव पांच बटा टू गुने रूट थ्री होगा। इसको हल करिएगा है ना। तो नीचे को शून्य डाल देते हैं, दशमलव हट जाएगा, पाँच पच्चीस पाँच चौबीस, यानी पाँच बटा चार रूट थ्री होगा। यही हमारा प्रश्न का जवाब होगा, पाँच बटा चार रूट थ्री, यानी कि सी ऑप्शन। हाँ या ना? बहुत बढ़िया सर। चलिए भैया, लगता है हमें मजा नहीं आ रहा है, हमें मजा नहीं आ रहा है, विद्यार्थी की संख्या बहुत ही कम है, है ना, उम्मीद से ज्यादा कम है, इसीलिए मजा नहीं आ रहा है। बात आई समझ में या नहीं आई? ये कॉस बी जो दिया ना, ये कॉस बी जो दिया, ये कॉस बी जो दिया, ये जो कॉस बी दिया, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं मैंने बताया था ना, साइन कॉस टेन क्या है, समकोण त्रिभुज की दो भुजा का रेशियो है। यानी कॉस बी का मतलब हुआ कि आधार और कर्ण का रेशियो दिया एक अनुपात दो, ये आधार है, ये कर्ण है, एक अनुपात दो में तो ये लंब हो जाएगा अनुपात के रूप में रूट थ्री। हमसे कहा ए बी का मान अगर दो दशमलव पांच सेंटीमीटर है तो ए सी का मान क्या होगा, यानी अनुपातिक दो का वैल्यू दो दशमलव पांच सेंटीमीटर, तो रूट थ्री का वैल्यू क्या होगा, पांच बटा चार रूट थ्री होगा। क्लियर है? येस या नो, येस या नो, हाँ या ना, येस या नो, जल्दी बताइए। इसी के साथ अगला क्वेश्चन है ना, वीडियो अपलोड हो जाएगा यूट्यूब पर। देखिए ये सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है, अब बहुत ही है ना मजेदार क्वेश्चन है भैया, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। लेवल धीरे धीरे आपका ऊपर होते जाएगा, अभी तो बेसिक ही सीख रहे हैं, है ना। ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। इसका कहना है कि कोण ए इज राइट ट्रायंगल त्रिभुज एबीसी, यानी ये कह रहा है कि एक समकोण त्रिभुज एबीसी है जिसको में कोण ए जो है समकोण है। एबीसी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें कोण ए क्या है भैया, समकोण है। हिंदी वाला खाली अंग्रेजी वाला ले लिया है, पता नहीं कैसे किया है इन लोग, ठीक है। फिर कहता है त्रिभुज एबीसी और AD is perpendicular to BC, यानी एडी जो है बीसी पर लंब है, यानी ए से, ए से है ना एक लंब डाला गया है एडी जो बीसी पर लंब है, जो बीसी पर क्या है भैया, लंब है। एडी जो है बीसी पर लंब है। यदि एडी बराबर चार सेंटीमीटर, एडी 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 ये वाला, ये एडी बराबर चार सेंटीमीटर, बीसी बराबर बारह सेंटीमीटर, ये बीसी बराबर यहां पे कह रहा है बारह सेंटीमीटर। दो भैया बता दो हमको कि cot, cot B plus cot C का मान क्या होगा, ये मेरा क्वेश्चन है, जल्दी बताइए, है ना। कॉट बराबर अगर पता नहीं है तो हम लिख देते हैं कॉट, है ना, कॉट थीटा बराबर टेन का उल्टा कॉट होता है, टेन बराबर लंब बटा आधार, तो कॉट बराबर होता है आधार बटा लंब। बहुत सा विद्यार्थी है ना साइन कॉस टेन कोई ऐसे याद रखते हैं, है ना, लाल बटा कक्का, तो वो ट्रिक नहीं चलने वाला, कंठस्थ याद होनी चाहिए तब जाकर बनेगा। बनाइए, पीडीओ सब समझ आएगा। जल्दी बताइए भाई, जल्दी बताइए क्या होगा इसका उत्तर, है ना। इसका उत्तर अगर आप बता दिए तो समझिए, है ना, आठ का सी बता रहे हैं, एक विद्यार्थी छह बता रहे हैं। सर किस टाइम से ऑनलाइन रहते हैं? आठ बजे शाम को, आठ बजे शाम को। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए इसका उत्तर। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले कॉट बी की अगर आप बात करते हैं, कॉट बी की बात करते हैं तो कोण बी यहां पे है, कोण बी यहां पे है, यानी ये त्रिभुज में आप आइए, ये त्रिभुज में आइए। अगर ये त्रिभुज के लिए हम आपसे कहूं कि कॉट बी, कॉट बी बराबर आधार बटा लंब, तो ये बी के लिए आधार कौन होगा, लंब कौन होगा, कर्ण कौन होगा, ये बताइए पहले। तो गौर से यहां पे समझिए, है ना। अगर हम ये समकोण त्रिभुज की बात करें, ए वाला समकोण त्रिभुज की बात करें, ए वाला समकोण त्रिभुज की बात करें, तो आप क्या कहना पसंद करेंगे? इसको थोड़ा देर के लिए मिटा देते हैं। अगर ये समकोण त्रिभुज की बात करें तो आप क्या कहना पसंद करेंगे कि कोण बी के लिए ए वाला भुजा आपका कर्ण हो जाएगा, होगा कि नहीं? सॉरी नहीं, उल्टा बोल दिए, है ना, है ना, नब्बे ये है ना, 90 डिग्री ये है, लंब ये है, तो ये नब्बे है, तो इसके सामने वाले भुजा ए वाला आपका कर्ण हो जाएगा, होगा कि नहीं? और ये कोण के सामने हुए जो भुजा होगा ये आधार हो जाएगा और ये आपका लंब हो जाएगा, हाँ या ना? अब आप ही बताइए कि कॉट बी का अगर मान हमें निकालना है तो कॉट बराबर आधार बटा कर्ण, है ना। ये त्रिभुज में आधार कौन हो गया? ई, यानी कि बी डी। गौर से समझिए, आधार, आधार बटा लंब, लंब कौन हो जाएगा भैया? एडी। एडी का मतलब कितना? चार। एडी का मतलब कितना? चार। एडी का मतलब कितना? चार। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा, यहां पे ध्यान दीजिएगा, सबको हम मिटा देंगे थोड़ा सा, सबको हम यहां पे मिटाना चाहेंगे थोड़ा सा ए वाला, ताकि आपका कंफ्यूजन ना हो, है ना। ए वाला को ही मिटाना चाहेंगे। अब अगर आपसे हम सवाल करूं कि भैया ए वाला त्रिभुज में बताइए, ए वाला त्रिभुज में, ए वाला में, ए वाला त्रिभुज में बताइए, ए वाला त्रिभुज में देखिए, ए वाला त्रिभुज में अगर यहां देखूं तो ये आपका 90 है, ये आपका 90 है, और यहां से हम आपको कहूं कि भैया कॉट सी का मान निकालिए, ये है ना cot C, cot C, C, C कौन ये है, सी कौन ये है, तो सी कौन ये है, आप ही बताओ। 90 के सामने वाला ए भुजा तो आपका कर्ण हो जाएगा, कोण के सामने वाली भुजा ये आपका लंब हो जाएगा, कोण से सटा हुआ भुजा ये आपका आधार हो जाएगा, हाँ या ना? तो कॉट सी बराबर क्या होगा? लंब बटा आधार, लंब बटा आधार, तो लंब हो जाएगा आपका चार और आधार कितना होगा ई त्रिभुज के लिए, ई त्रिभुज के लिए, ए त्रिभुज के लिए आधार कितना होगा? तो सी डी, आधार कितना होगा? सी डी, हाँ या ना? अब इसको अगर हल आप करिएगा तो कॉट बी आप निकाल लिए बी डी बटा चार प्लस कॉट सी आप निकाल लिए चार बटा सी डी, है?
आधार, सॉरी उल्टा लिखा गया ना, उल्टा लिखा गया, कॉट सी आधार बटा लंब, तो आधार है सी डी और लंब कितना है भैया चार, ये लिखाएगा। तो कॉट सी बराबर सी डी बटा चार, चार आप एलसीएम लोगे तो हो जाएगा B D plus C D. अब तुम ही बताओ, बी डी आपका यहां से यहां तक है, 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 और सी डी की बात किया जाए तो सी डी यहां से यहां तक है, यानी B D plus C D करोगे तो पूरा बी सी आ जाएगा। अब बी सी कितना है भैया बारह, यानी हम कह सकते हैं बारह बटा चार, इसको काटिएगा तो आपका आंसर आ जाएगा तीन, यानी आपका ऑप्शन हो जाएगा डी। क्लियर है? नहीं समझ में आया? हाँ या ना? बहुत मजेदार क्वेश्चन था भैया, ठीक है, बहुत मजेदार क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। यहां पे ध्यान दीजिए, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह कहता है कि यदि tan थीटा बराबर under root six plus six plus under root six plus dot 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 ये वाला है, तो आपको बताना है कि सेक स्क्वायर थीटा का मान क्या होगा। ये क्वेश्चन है, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, है ना, मात्र 105 वाचिंग है, जल्दी बताइए भैया क्या होगा। चलिए नौ का आंसर, नौ का आंसर गौर से समझिएगा। आप घातांक को करने जब पढ़े हो तो under root six, under root six, under root six dot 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 plus में हो, तो हम बोले थे कि भीतर वाला का ऐसा दो गुणनखंड निकालिए जिसका अंतर एक हो, तीन गुना एक। अगर प्लस है, प्लस है तो बड़ा वाला आपका आंसर होता है, नहीं, यानी कहीं ना कहीं टेन बराबर इतना है तो इसका मान क्या होगा, तो कहेंगे इसका मान तीन होगा। यानी ये दे रखा है कि टेन थीटा बराबर तीन, टेन थीटा बराबर तीन, है ना। और यहां पे लंब आधार करके भी निकाल सकते हैं या फिर आगे, यानी कि जस्ट बाद में हम पढ़ने वाले हैं कि sec square theta minus tan square theta बराबर एक, यानी सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta. ये फार्मूला भी हम पढ़ने वाले हैं अभी जस्ट। तो भैया यहां पे अगर देखा जाए, यहां पे अगर आपका देखा जाए तो ये सेक स्क्वायर है, तो सेक स्क्वायर बराबर क्या हम लिख सकते हैं, वो one plus tan square theta. अब तुम्हें बताओ वन प्लस टेन का मान कितना है, तीन, तीन अगर पुट कर दिया जाए तो तीन स्क्वायर यानी नौ एक दस आपका प्रश्न का जवाब होगा। अगर ये किन्हीं को फार्मूला याद नहीं है, अभी नहीं पढ़े हैं तो याद रखिए, अगर आपको यहाँ पे टेन का मान निकल गया टेन थीटा का मान तीन यानी कि तीन बटा एक, तो टेन थीटा बराबर होता है लंब बटा आधार, यानी लंब आपका तीन हो गया, आधार आपका एक हो गया, यानी कर्ण हो जाएगा तीन तीन नौ एक दस, अंडर रूट दस होगा या नहीं। अब हमको निकालना था sec square theta, sec square theta cos का उल्टा से, कॉस बराबर आधार बटा कर्ण, तो सेक बराबर कर्ण बटा आधार, यानी रूट दस बटा आधार, आधार आपका एक है, स्क्वायर है, अतः इसका हम स्क्वायर करेंगे, रूट दस का स्क्वायर कितना होगा दस। दूसरा तरीका ये वाला भी आपके पास है, है ना, जो अभी मैंने पढ़ा है, ठीक है, ऐसे करके ही इसका उत्तर निकाला जा सकता था, ठीक है। अब ऐसे भी टेन का मान पता हो गया तो सेक स्क्वायर का फॉर्मूला होता है one plus tan square, tan का मान तीन आया, तीन यहाँ पे पुट किए आंसर। अगर ये फॉर्मूला याद नहीं है तो बेसिक जो मैंने पढ़ा है उसके मदद से भी उत्तर हम निकाल सकते थे। आपका उत्तर डी होगा, हाँ भैया डी होगा, ठीक है। ये था हमारा टाइप वन, टाइप टोटल टाइप आठ में हम पढ़ेंगे, उसमें से टाइप एक मेरा समाप्त होता है, एक मेरा रूट दस नहीं दस होगा भैया, रूट दस नहीं दस होगा। क्लियर है? लगता है मजा नहीं आ रहा है आप लोग को, कोई बात नहीं। अब आगे आइए अगला टाइप में, है ना, ये है मेरा टाइप टू। ध्यान से समझिएगा, यहां पे अभी मैंने पढ़ा, अभी मैंने पढ़ा कि टोटल छह निष्पत्तियां होती है, टोटल छह निष्पत्तियां होती है, साइन कॉस, ध्यान से समझिएगा या भैया, ध्यान से समझिएगा। अभी मैंने पढ़ा साइन कॉस टेन, इसका उल्टा, साइन का उल्टा क्या पढ़ा है आपने, कॉसेक, कॉस का उल्टा क्या पढ़ा, सेक, टेन का उल्टा क्या पढ़ा, कॉट। अब यहां से समझिएगा थोड़ा सा, यहां से आपका है ना तारतम्य शुरू होता है, आइडेंटिटी शुरू होता है। अगर ये सेवो निष्पत्तियां में रिलेशन की बात करें तो क्या आपको पता है ऐसा के रिलेशन होता है जिसका मान एक होता है, जिसका मान एक होता है, क्या आपको पता है? याद रखिए यहां पे सबसे पहला यहां पे आप ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा हल्का सा ध्यान दीजिएगा। अगर आपसे साइन और कॉस का रिलेशन पूछे, याद रखिएगा यहां पे भैया, तो sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है। उसी ढंग से है ना, प्लस माइनस की बात कर रहे हैं, sec square theta minus tan square theta बराबर भी एक होता है। उसी प्रकार से है ना, cosec square, cosec square theta minus cot square theta का मान भी एक होता है। इतना ही नहीं, आपको पता होने चाहिए दो व्युत्क्रम, चूंकि इसका व्युत्क्रम है ये, तो दोनों का गुणनफल एक होगा, दो व्युत्क्रम का गुणनफल हमेशा एक होता है, तो साइन थीटा का व्युत्क्रम होता है कॉसेक थीटा, तो साइन इंटू कॉसेक का मान भी एक होता है। दूसरा बात, कॉस का व्युत्क्रम, कॉस थीटा का व्युत्क्रम होता है सेक थीटा, कॉस का व्युत्क्रम होता है सेक थीटा, अतः ये दोनों को गुना करेंगे तब उसका भी मान एक होगा। और टेन का उल्टा कॉट होता है, यानी tan theta into cot theta अगर हम करेंगे तो इसका भी मान एक होगा। यानी एक दो तीन चार पांच छह, छह निष्पत्तियां हैं, है ना, जिसका मान एक होता है, यानी सबका मान एक होता है। ध्यान रहे आपका ये छह निष्पत्तियां हैं, ठीक है भैया, ठीक है। इसको ऐसे हम बना देते हैं ताकि आप लोग को फिगर बन के दिमाग में रहे, है ना। यहाँ पे के फार्मूला आपके सामने आया, तो पहला फार्मूला सामने आया कि sine square theta plus cos square theta बराबर एक। दूसरा फार्मूला सामने आया कि sec square theta minus tan square theta बराबर एक। तीसरा फार्मूला आपके सामने आया कि cos square theta minus cot square theta बराबर एक। चौथा फार्मूला आपके सामने आया कि sine theta into cosec theta बराबर एक। पांचवा फार्मूला आपके सामने आया कि cos theta into sec theta बराबर एक। छठा फार्मूला आपके सामने आया कि tan theta into cot theta बराबर एक। टोटल छह गो ये हुआ। और इसके अलावे, इसके अलावे सातवां फार्मूला हमारा होता है कि tan थीटा बराबर साइन थीटा बटा कॉस थीटा, और tan का उल्टा होता है आठवां कॉट, कॉट थीटा बराबर इसका उल्टा कॉस थीटा बटा साइन थीटा। क्लियर है भैया, क्लियर है, हाँ या ना? अब समझिएगा बात को, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये टोटल आठ फार्मूला होता है, ठीक है। अरे शिव, शिवनाथ राय क्या बोल रहा है, अरे पहले क्लास देखो ना, अलबल लिख रहा है। अब यहां पे ध्यान दीजिए, अब यहां पे ध्यान दीजिए, हम थोड़ा सा इसको तोड़ने का हम प्रयास करते हैं, यहां पे तोड़ने का हम प्रयास करते हैं। सबसे पहला फॉर्मूला यहां पे आपका है कि sine square theta plus cos square theta बराबर ओ वन, ठीक है। यहां पे पहला फॉर्मूला ये निकला, नहीं अभी मैंने निकाला यहां पे sine square theta plus cos square theta बराबर ओ वन। दूसरा फॉर्मूला मैंने क्या निकाला, यहीं पे लिख देते हैं भैया। दूसरा फॉर्मूला मैंने निकाला कि sec square theta minus tan square theta बराबर एक। क्लियर है भैया, क्लियर है भैया। और तीसरा फॉर्मूला मैंने निकाला, ध्यान से समझिएगा, cosec square, cosec square theta minus cot square theta बराबर एक। क्लियर है। यहां पे ये तीन फॉर्मूला यहां पे मैंने देखा, एक दो तीन। अगर ये ति-, इससे निकालोगे तो इससे टोटल चार फॉर्मूला और निकलेगा, इससे भी चार और निकलेगा, इससे भी चार और निकलेगा। वो कौन निकलेगा तो गौर से देखिए, ए ओ के निकाल के हम बता देते हैं, है ना। अगर यहां से साइन स्क्वायर निकाला जाए, अगर यहां पे साइन स्क्वायर निकाला जाए तो कॉस स्क्वायर को उस साइड फेंकना पड़ेगा, तो हो जाएगा one minus cos square theta. दूसरा यहाँ पे चूंकि यूट्यूब पर है ना बंधे हुए विद्यार्थी नहीं होते हैं, ये सब बिल्कुल सर दर्द दे रहा होगा। अगर यहाँ पे साइन थीटा का हम मान निकालेंगे, अरे इसको ब्लॉक कर दो जी, कौन एक लड़का का कमेंट सिर्फ आ रहा है, इसको ब्लॉक कर दो। यहां पे साइन थीटा का मान निकालेंगे तो one minus cos square theta. तीसरा यहां पे देखिएगा, तीसरा यहां पे देखिएगा कॉस स्क्वायर थीटा का अगर आप मान निकालोगे, कॉस स्क्वायर थीटा का मान निकालोगे तो हो जाएगा ओ one minus sine square theta. अरे क्या बोल रहे हैं, कहां हैं आप लोग? तो सारे विद्यार्थियों को डिस्टर्ब करो, उसको बंद करो ना जी, ब्लॉक करो उसको। अब यहां पे चौथा यहां पे देखिएगा तो अगर आप कॉस थीटा का मान निकालिएगा तो स्क्वायर फेंकिएगा तो अंडर रूट हो जाएगा O one minus sine square theta. यानी हम ये कहना चाह रहे हैं कि ये फार्मूला की मदद से यहां पे चार फार्मूला निकलेगा। साइन स्क्वायर बराबर कॉस को फेंकेंगे तो वन माइनस कॉस स्क्वायर, फिर स्क्वायर के फेंकिएगा तो अंडर रूट हो जाएगा। उसी ढंग से कॉस स्क्वायर का मान निकालिएगा तो वन माइनस साइन स्क्वायर है ना, ये होगा one minus sorry cos square का मान निकालिएगा तो वन माइनस साइन स्क्वायर, और स्क्वायर को फेंकिएगा तो under root one minus sine square. उसी प्रकार से यहां से निकालिएगा है ना तो चार फॉर्मूला, यहां से निकालिएगा तो भी आपको चार फॉर्मूला निकलेगा। क्लियर है? तो सबको आप घर पे टोरिएगा, यहाँ पे समय ज्यादा देंगे तो आपका क्लास बहुत लेंदी हो जाएगा, है ना। उसी प्रकार से यहाँ पे आप देखिएगा कि sine theta into cosec theta बराबर एक, एगो तोड़ के बता देते हैं, sine theta into cosec theta बराबर एक, तो यहां से निकालिएगा तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा वन बटा कौसेक थीटा, और कौसेक थीटा बराबर हो जाएगा वन बटा साइन थीटा। क्लियर है भैया, समझ में आ रहा है या नहीं कि सिर्फ हम ही बोलते जा रहे हैं? यानी इससे दो फॉर्मूला निकल जाएगा, इसी प्रकार इससे निकाल लीजिएगा दो फॉर्मूला, इससे निकाल लीजिएगा दो फॉर्मूला। क्लियर है? इतना काम आप खुद घर पे कर लीजिएगा। अब यहां पे आइए, हम ये फालतू वाला काम करेंगे तो आपका सर दर्द देने लगेगा। क्लियर है भैया? तो यहां पे अब ध्यान दीजिए, ठीक है, यहां पे ये पहला आइडेंटिटीज, पहला, दूसरा, तीसरा, इस पे एग्जाम में आपको वीआईपी क्वेश्चन पूछता है वो सबसे पहले तो इस पे पूछता है। तो सबसे पहले हम विचार करते हैं पहला आइडेंटिटीज, पहला आइडेंटिटीज है ना कि sine square theta plus cos square theta पर किस ढंग से क्वेश्चन पूछता है। उसके बाद हम विचार करेंगे sec square theta minus tan square theta पर किस प्रकार से क्वेश्चन पूछता है। उसके बाद विचार करेंगे cosec square theta minus cot square theta पर किस ढंग से क्वेश्चन पूछता है। लेकिन आपको क्या करना है कि आठों फार्मूला को रट जाना है, आठों फार्मूला को रट जाना है। इससे चार निकल रहा है, इससे चार निकल रहा है, इससे चार निकल रहा है, इससे दो निकल रहा है, इससे दो निकल रहा है, इससे दो निकल रहा है, उसको घर पे बैठ के आराम से निकाल लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए अब यहां पे शुरू आते हैं। सबसे पहला आइडेंटिटी आपका था कि sine square theta plus cos square theta बराबर ओ वन, यही ना था जी। तो इससे क्वेश्चन कैसा पूछता है पहले इसको समझिए। तो याद रखिएगा पहला क्वेश्चन जो पूछता है वो इस पे इस फार्मूला की मदद से जो आपको हम दे रहे हैं, वो कहेगा कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी हो। ध्यान से समझिएगा, वो कह रहा है कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी हो, तो आपको बताना है, है ना, ये वाला को है ना अदला बदली कर देगा, साइन कॉस को अदला बदली कर देगा या ए बी को अदला बदली कर देगा। यानी वो कहेगा तो आपको बताना है, है ना, ए बी को स्थिर छोड़ देगा और ये दोनों को अदला बदली कर देगा, यानी यहां पे कॉस ला देगा यहां पे, क्लियर है, है ना, आइए प्लस है तो माइनस कर देगा, साइन कर देगा वहां पे, बी रहने देगा। क्या किए, बात को समझिए, बात को समझिए। ए बी को स्थिर छोड़ दिया, कॉस यहां ले आया, साइन यहां ले आया, चिन्ह बदल दिया, क्लियर है। या फिर यहां पे माइनस देगा तो यहां पे प्लस का मान पूछेगा। आपका पहला क्वेश्चन फिक्स है ये कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी हो तो A sine theta minus B cos theta बराबर भाट। तो आप याद रखिएगा ऐसा स्थिति में इसका मान हो जाता है ये वाला A square plus B square minus C square. ये आप याद रखिएगा, बिल्कुल आप याद रखिएगा, बिल्कुल आप याद रखिएगा। साथ ही साथ, साथ ही साथ यह भी याद रखिएगा, साथ ही साथ यह भी याद रखिएगा कि यदि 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 ए बी सी ट्रिपलेट हो, यानी ट्रिपलेट का मतलब क्या हुआ कि ए दोनों के वर्गों का योग इसके बराबर हो, यानी A square plus B square बराबर सी स्क्वायर हो, है ना। यदि ए बी सी ट्रिपलेट हो, यानी A square plus B square बराबर सी स्क्वायर हो, तो याद रखिएगा आप यहां पे कि यहां पे A sine theta plus B cos theta बराबर सी जो दे रखा है, तो साइन बराबर लंब बटा कर्ण, यानी साइन का जो ये गुणनफल है ये आपका बिना कुछ किए हुए लंब हो जाएगा। कॉस बराबर आधार बटा कर्ण, यानी बी आपका आधार हो जाएगा और यह जो स्वतंत्र पद है वह आपका कर्ण हो जाएगा। क्लियर है, ये याद रखिएगा। यदि है ना ए बी सी तीनों ट्रिपलेट हो तो ये लंब, साइन का गुणांक लंब, कॉस का गुणांक आधार और स्वतंत्र पद है जो क्या हो जाएगा आपका कर्ण हो जाएगा। याद रखिएगा, क्यों? क्योंकि साइन थीटा बराबर लंब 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 बटा कर्ण, यानी ये लंब, कॉस बराबर आधार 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 बटा कर्ण, यानी आधार, और स्वतंत्र पद आपका क्या होगा कर्ण। हम समझ रहे हैं, आपको समझने में कठिनाई हो रही है। अब इसका यूज करके क्वेश्चन बताते हैं। यहां पर देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यहां पे आ चुका है, जो बिल्कुल एग्जाम में पूछा गया है। इसका कहना है कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी, तो A cos theta minus B sine theta का मान क्या होगा। यानी किया क्या है, ए बी को स्थिर छोड़ दिया, ए बी को स्थिर छोड़ दिया है, साइन को यहां कर दिया है और कॉस को यहां कर दिया है, कॉस को यहां, साइन को यहां, कॉस को यहां, साइन को यहां कर दिया है। अब इसका मान पूछा है तो क्या होगा, under root, under root A square plus B square minus C square. अभी तो मैंने बताया कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी हो तो A cos theta minus B sine theta बराबर under root A square plus B square minus C square होता है। क्लियर है भैया? आई बात समझ में? हाँ या ना? नहीं आया तो टेंशन मत लीजिए, बहुत विद्यार्थी कम गए होंगे ना, क्योंकि थ्योरी में विद्यार्थी रहते नहीं है। नहीं भाई, हैं 109 विद्यार्थी हैं। अब आंसर दीजिएगा फटाफट, अब आंसर दीजिएगा फटाफट। यहां पे देखिए, ये कह रहा है यहां पे कि sine theta plus cos theta बराबर अगर रूट टू हो, रूट टू हो तो भैया हमको बता दो यहां पे कि sine theta minus cos theta का मान क्या होगा। ये मेरा क्वेश्चन है, जल्दी बताइए, हम बताते हैं अब, अब हम बताएंगे, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए अब इसका उत्तर। अब आप बता सकते हैं फटाफट। हम पहला आइडेंटिटी सीख रहे हैं, sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, उसके आधार पे। जल्दी बताइए अब यहां से, जल्दी बताइए। देखो वास्तव में अगर इसको यहां पे एक रख दिया जाए, साइन थीटा है तो इसको एक इंटू साइन कह सकते हो क्या, इसको एक इंटू कॉस कह सकते हो क्या। अब ये दोनों का अदला बदली भी करेगा, ये दोनों को अदला बदली भी करेगा, या फिर ये दोनों को अदला बदली कर सकता है। अगर इसको यहां कर दे और इसको यहां कर दे तो क्या फर्क पड़ेगा, एक को यहां लावो या एक को यहां लावो, क्या फर्क पड़ेगा, कोई फर्क पड़ेगा? वही हो गया। तो भैया ए हो गया यहाँ पे एक, बी हो गया एक और सी वाला पद हो गया रूट टू। आपका मान निकालना है, है ना, एक साइन थीटा माइनस एक कॉस थीटा, यानी आपका फॉर्मूला हो जाएगा under root A square plus B square minus C square, यानी एक का स्क्वायर करिएगा तो एक हो जाएगा, बी यानी एक का स्क्वायर करिएगा तो एक हो जाएगा, सी, सी रूट टू है, रूट टू का स्क्वायर करिएगा तो दो हो जाएगा। इसको और हल करिएगा तो अंडर रूट दो माइनस टू यानी कि जीरो आपका प्रश्न का जवाब होगा, सी आपका सही उत्तर होगा। हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताइए, है ना। यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब एक है, यहाँ पे कुछ नहीं है मतलब एक है, है ना। तो एक ये हो गया भी एक, अब बी भी हो गया एक, और सी पद हो गया रूट टू। इतना का मान under root A square plus B square minus C square होगा। उत्तर तो निकाल लीजिए। क्लियर है भैया, हाँ या ना, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए, हाँ या ना।
भैया हम बिहार से हैं। अगला क्वेश्चन यहां पे ये वाला देखिए, आंसर दीजिए क्वेश्चन नंबर 12 का, लिख देते हैं क्वेश्चन हम। थ्री साइन थीटा प्लस पांच कॉस थीटा बराबर पांच। तो भैया आपको बताना है कि पांच sine theta minus three cos theta बराबर भाट। मैंने क्या बोला, मैंने बोला या तो ये दोनों को अदला बदली कर देगा या ना मन भरेगा तो ये दोनों को अदला बदली कर देगा। यहां पर देखो तीन और पांच का अदला बदली किया है, तीन और पांच का अदला बदली किया है, साइन कॉस को सेम छोड़ दिया है। क्लियर है भैया? चलो जल्दी बताओ अब तुम, अब बता सकते हैं आप, बिल्कुल बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर जल्दी बताइए। देखिए आप मैथ शुरू से बोले थे, शुरू से लेकर आए हैं, है ना। अगर समझ में आ रहा है तो एक बार, एक बार, एक बार लाइक कर दीजिए, ठीक है। हम जब तक पानी पी लेते हैं इसका आंसर दीजिए, जल्दी बताइए। Jogendra Kumar A, Jogendra Kumar A, plus minus तीन, बारह का ए। अरे भैया क्वेश्चन तो पूरा इंग्लिश में है, मैथ में कोई इंग्लिश बोले, जल्दी बताओ। बिल्कुल संतोष, गौर से देखिए, हमने बताया कि ऐसा स्थिति हो तो इसका फॉर्मूला होता है अंडर रूट ई वाला का square, A square plus E वाला का स्क्वायर, सॉरी उल्टा चल रहा है, है ना, अंडर रूट यहां पे हटा दो, under root A square plus B square minus C square. अब इसको हल करेंगे तो ये कितना है आपका, तो कहेंगे तीन, तो तीन का स्क्वायर, बी आपका कितना है पांच, तो कहेंगे पांच का स्क्वायर, माइनस सी कितना है आपका, तो कहेंगे पांच, पांच का स्क्वायर, पांच पांच तो आपका कट जाएगा, नौ, अंडर रूट नौ का मतलब तीन, आपका आंसर कौन सही हो जाएगा तीन, है ना। क्योंकि वर्गमूल निकाले हैं तो आपका उत्तर प्लस माइनस में आएगा। क्लियर है भैया? हाँ, प्लस माइनस तीन। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, चलो बताओ जी, जल्दी बताइए, सारा क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। यहां पे ये कह रहा है कि sine theta plus cos theta बराबर रूट टू कॉस थीटा, ठीक है भैया। तो आपको बताना यहां पे है कि cos theta minus sine theta का मान क्या होगा। अभी ये क्वेश्चन आप बनाए थे, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए।
ए ए, अब आपके साथ हमको चलना है भैया, अब आपका आंसर देना है, मेरा आंसर देने के बाद ही समाप्त, हम बता चुके हैं। देखो अभी मैंने बता चुका हूं, है ना, इसके बारे में गौर से अगर आप देखोगे यहां पे, तो यहां पे आपका एक छिपा हुआ है, यहां पे आपका एक छिपा हुआ है, यहां पे कॉस को यहां ले आया है, साइन को यहां ले आया है। क्लियर है? मैंने बताया कि A sine theta plus B cos theta बराबर अगर सी हो तो, है ना, या तो ए बी को बदली करेगा या इसको बदली करेगा, ये दोनों को स्थिर रख देगा, है ना, कॉस को यहां ले आएगा और साइन को यहां ले आएगा, ये कह सकता है वो। इतना बराबर क्या होता है, तो ए का स्क्वायर होता है प्लस बी का स्क्वायर होता है माइनस सी का स्क्वायर होता है, ये मैंने अभी बताया। तो अगर इसका मान आप निकालोगे तो क्या होगा, अंडर रूट इसका स्क्वायर यानी एक का स्क्वायर, है ना, प्लस पुनः एक का स्क्वायर होगा, है ना, और माइनस इसका स्क्वायर, तो रूट टू का स्क्वायर दो होगा और कॉस का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा होगा, हाँ या ना? पकड़िए, इसका स्क्वायर करिएगा तो रूट टू का स्क्वायर दो होगा और कॉस थीटा का स्क्वायर कॉस थीटा का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा होगा। अब इसको और अगर आप हल करिएगा तो ये हो जाएगा आपका एक का एक दो माइनस दो कॉस स्क्वायर थीटा। अगर इसमें से दो आप कॉमन ले लेते हैं, दो कॉमन ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, हाँ या ना। अब एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा को क्या कहते हैं आप, साइन स्क्वायर थीटा। क्या कहते हैं, साइन स्क्वायर थीटा। क्या कहते हैं भैया, तो इसको आप कहते हैं साइन स्क्वायर थीटा। हम और बना देते हैं, यानी दो इंटू साइन स्क्वायर थीटा होगा, हाँ या ना। दो का वर्गमूल निकालोगे तो क्या होगा, रूट टू होगा। साइन स्क्वायर थीटा का वर्गमूल निकालोगे तो क्या होगा, साइन थीटा। क्या I answer root two sine theta कोई ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में है, डी आपका सही होगा। क्लियर है, हाँ या ना? कमेंट्स करके थोड़ा सा हमको बता दीजिए अगर समझ में आया तो। भैया हम सिर्फ बकते जा रहे हैं, आप लोग कुछ बोल नहीं रहे हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? बहुत लंबी क्लास हम ले लिए हैं, पहले बताओ, क्योंकि ये मैराथन है, लम, बहुत लंबी चलनी है, है ना, अतः बीच बीच में उब ना जाएं, इसके लिए, है ना, थोड़ा सा कुछ बातचीत भी होनी चाहिए। क्या आप लोग को समझ में आ रहा है हमारी बात, हाँ या ना? संतोष कुमार डी, हाँ आंसर हम देख लिए भैया। अब हमको कमेंट्स करके बताइए क्या समझ में आ रहा है ये सारी बात जो हम बता रहे हैं आप लोग को, क्लियर है? क्लियर है तब आगे हम बढ़ते हैं। यहां पर देखिए आगे क्वेश्चन और है, यहां पे ध्यान दीजिए, ये कह रहा है पांच कॉस थीटा प्लस बारह साइन थीटा बराबर तेरह, तो भैया बताना है कि साइन थीटा का मान क्या होगा। क्लियर है, समझ आ रहा है? क्लियर है sir ji, yes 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 आ रहा है सर जी, हाँ सर, नो, हाँ हाँ, यस यस सर, आपका पुराना स्टूडेंट हूं, नाम तो एक बार ले लीजिए, वशिष्ठ कुमार। ठीक है भैया, जल्दी जल्दी बताइए। अब यहां पे देखिए, अगर ये कंडीशन रहे, मैंने बताया है आपका, अगर है ना एक कंडीशन रहे कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी, और कहीं और कहीं और कहीं ये वाला, ए वाला और ए वाला पाइथागोरस ट्रिक हो, यानी ट्रिपलेट हो, यानी हम कहना चाह रहे हैं कि ये दोनों के वर्गों का योग पांच स्क्वायर प्लस बारह स्क्वायर बराबर तेरह का स्क्वायर हो रहा है क्या? पांच बारह ट्रिपलेट है क्या? पांच बारह तेरह ट्रिपलेट है क्या? तो कहिएगा हाँ ट्रिपलेट है, क्योंकि पच्चीस एक सौ चौवालीस एक सौ उनहत्तर होता है, यानी ये लंब आधार ये कर्ण का घोतक है। अगर ऐसा स्थिति हो जाए कि पांच बारह तेरह ट्रिपलेट हो जाए, तो मैंने क्या बताया? तो मैंने बताया कि साइन का जो गुणनफल होगा, है ना, गुणक होगा, वो आपका लंब होगा, कॉस का जो गुणक होगा वो आपका आधार हो जाएगा, और जो स्वतंत्र पद है वह आपका कर्ण होगा। कुछ भी निकालने की हमको आवश्यकता नहीं है। सर एक का, सर एक का नाम बताओ। क्लियर है भाई, क्लियर है? अब आप ही बताओ, तो आपको लंब, आधार, कर्ण तीनों पता हो गया। जब तीनों पता हो गया तो साइन थीटा बराबर क्या होगा? तो कहेंगे लंब बटा कर्ण होगा। लंब आपका कितना है तो बारह, कर्ण आपका कितना है भैया तो तेरह, तो क्या बारह बटा तेरह आपका प्रश्न का जवाब हो जाएगा? बिल्कुल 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 सही, हाँ या ना। तो कभी भी अगर ऐसा स्थिति आ जाए यहां पे कि A sine theta plus B cos theta बराबर सी दिया हुआ हो, और A B C, A B C, A B और सी ट्रिपलेट हो जाए, तो साइन का जो गुणांक होगा वो आपका लंब हो जाएगा, कॉस का गुणांक होगा वह आपका आधार होगा, और स्वतंत्र पद रहेगा वो आपका कर्ण हो जाएगा। क्लियर है भैया? क्लियर है भैया? सर इक्स इक्सर का नाम बताओ, समझ में नहीं आता है भाई, तरह तरह का फोटो लगाए हुए रहते हैं और अल्टा पट्टा कमेंट्स करते हैं। यहां पे देखिए अगला क्वेश्चन, यहां पे ये कहता है कि फाइव कॉस थीटा प्लस बारह साइन थीटा बराबर तेरह, तो, तो टेन थीटा का मान क्या होगा? जल्दी बताएं, कमेंट्स करके थोड़ा सा बताइएगा। आंसर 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 जल्दी बताइएगा, है ना। पांच कॉस थीटा प्लस बारह साइन थीटा बराबर तेरह हो तो टेन थीटा का मान क्या होगा? जल्दी बताइए। ए, अंकित कुमार का ए आ रहा है तेरह बटा बारह। रवि मस्त सर सी पंद्रह, पंद्रह इसमें है ही नहीं भैया, इसमें सी बारह बटा पांच। गौर करिए यहां पे अगर गौर से देखिएगा तो ये है आपका पांच, ये है आपका पांच, ये है आपका बारह, ये है आपका तेरह। तो क्या पांच बारह तेरह ट्रिपलेट है, यानी कि पांच का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर क्या तेरह के स्क्वायर के बराबर है? तो कहेगा हाँ बराबर है। जब बराबर है तो आंख मूंद के कहिएगा कि साइन का जो गुणांक होगा वह लंब होगा, कॉस का गुणांक जो होगा आधार होगा, स्वतंत्र पद जो होगा वो कर्ण होगा। अब जिसका मान निकालना है उसका मान निकाल लेंगे। टेन थीटा बराबर लंब बटा आधार, लंब आपका कितना है भैया तो बारह है, आधार आपका कितना है भैया तो कहिएगा पांच है, पांच बटा बारह। क्या हुआ जी? देखो जी कमेंट्स देखकर बताइए क्या हुआ, कहां गए सब लोग? Go to YouTube dot com reporting eagle to request content change for legal reason some account क्या है? कोई बात नहीं, थोड़ा सा बने कमेंट्स बॉक्स जो है पता नहीं, submit report back YouTube dot com TV फिर ये पता नहीं क्या आ गया है। जल्दी देखिएगा या मोबाइल लाइए कमेंट्स पढ़ने के लिए, हमको मोबाइल दीजिएगा कमेंट्स पढ़ने के लिए। एक मिनट वेट करिएगा, कारण है कि जब तक <laughs> कमेंट्स नहीं रहेगा तो हम आपको बता नहीं पाएंगे। ठीक है भैया, चलिए इसको अथी करिए, स्किप करिए ना इसको जी। लाइए। ये कौन है एगो माने इसको ब्लॉक करो ना जाके, ये सब नहीं देखता है तुम लोग, ये सब जो आलतू फालतू जो कमेंट्स करता है उसको ब्लॉक करो, ठीक है। चलिए क्लियर है, क्लियर है सर, क्लियर है। हम्म हम्म कमेंट्स आ गया। सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, आज त्रिकोणमिति सीख कर ही छोड़ेंगे, शोर करेंगे। चलिए उबल हटाओ, ब्लॉक करो, वैसा कमेंट्स देखते के साथ ब्लॉक कर देना, है ना, नजर उस पर जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है आदमी। आज त्रिकोणमिति सीख कर ही शोरे करेंगे, आप लगे रहो सर, आपके साथ ही हम पूरी रात। चलो भैया आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये है आपका क्वेश्चन नंबर 16, ठीक है। ये 16 नंबर का क्वेश्चन आपका कहता है कि ए, ये भी आपका सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है, A square minus B square sine theta plus two A B cos theta, ठीक है भैया, बराबर A square plus B square. तो आपको बताना है कि tan थीटा का मान क्या होगा। क्लियर है भैया? आंसर दीजिए। क्लियर है? जल्दी आंसर दीजिए, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। गौर से देखिए, स्टार्टिंग में ही हम बताए थे, है ना, ए स्क्वायर माइनस, यहां पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, स्टार्टिंग में थोड़ा सा हम आते हैं, 25वां पेज में ना है, थोड़ा सा स्टार्टिंग में आने का हम प्रयास करते हैं, थोड़ा सा स्टार्टिंग में हम आने का प्रयास करते हैं। यहां पे आपको हम कुछ बताए थे, उसके बारे में पुनः देखने का हम प्रयास करते हैं। देखिए यहां पे थोड़ा सा, यहां पे आप गौर से देखिएगा, यहां पे मैंने बताया था कि ये वाला बात, ये वाला कुछ याद आ रहा है, दिखाई दे रहा है कि A square minus B square two A B और A square plus B square एक ट्रिक है, पाइथागोरस ट्रिक है, यानी ये ट्रिपलेट है, यानी ये दोनों के वर्गों का योग इसके वर्ग के बराबर होता है। इसी के आधार पर हम सारा ट्रिपलेट निकालते हैं, 3 4 5 6 8 10 जो भी होता है सब इसी से निकलता है, बी का स्थान पर एक रख के। क्लियर है भैया? अब यहां पे आते हैं, है ना, 25वां नंबर पे हम लोग थे भैया, 25वां नंबर पे थे हम लोग, 25वां नंबर पे थे हम लोग। अगर यहाँ पे गौर करिएगा तो ये आपका क्वेश्चन था, तो यहाँ पे देखो, है ना, A square minus B square two A B और A square plus B square, अभी मैंने बताया कि ट्रिपलेट है, यानी ए दोनों के वर्गों का योग करोगे तो इसके वर्ग के बराबर आएगा। तो ऐसा जब भी हो कि ये दोनों के वर्गों का योग इसके वर्ग के बराबर हो तो साइन का गुणांक जो होता है वह आपका लंब कहलाता है, कॉस का जो गुणांक होता है वह आपका आधार कहलाता है, और जो स्वतंत्र पद होता है वह आपका कर्ण कहलाता है। हमसे टेन का मान पूछा है तो टेन बराबर होता है लंब बटा आधार, लंब बटा आधार, हाँ या ना? अब तुम ही बताओ लंब कितना होगा, तो कहोगे A square minus B square, A square minus B square. आधार कितना होगा तो कहोगे टू ए बी। यही आपका प्रश्न हो जाएगा। Clear clear. A square, A square minus B square, A square minus B square बटा टू ए बी, यानी बी ऑप्शन मेरा क्या होगा, सही होगा। क्लियर है भाई, समझ में आया?
हम सीख रहे हैं, है ना, पहला आइडेंटिटीज। हमने छह आइडेंटिटीज की बात किए हैं, उसमें पहला आइडेंटिटी की हम बात यहां पे कर रहे हैं। मैंने आपसे बात किया है से सिक्स आइडेंटिटीज, एक दो तीन चार पांच छह, इसमें से हम पहला की बात कर रहे हैं कि sine square theta plus cos square theta पर किस ढंग से वो प्रॉब्लम पूछता है। ठीक है, अब हम चलेंगे इस पे, दूसरा पे, दूसरा पे, यानी sec square theta minus tan square theta पर कैसा प्रॉब्लम हमसे पूछेगा। मैं सीख चुका हूं कि पहला sine square theta plus cos square theta बराबर एक पर किस ढंग से क्वेश्चन वो पूछता है। अब हम दूसरा आइडेंटिटी की यहां पे हम बात करते हैं। ठीक है भैया, गौर से यहां पे समझिएगा, है ना। ये आइडेंटिटी की बात करने से पहले यहां पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। मैंने पहला आइडेंटिटी हम सीख चुके कि sine square theta plus cos square theta बराबर एक। इस पर जो डिफिकल्ट क्वेश्चन वो बनाकर पूछता है, कैसे पूछता है, तो इस पर पूछता है कि यदि A sine theta plus B cos theta बराबर सी हो तो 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 क्या पूछता है, या तो ये दोनों को अदला बदली कर देगा या साइन कॉस को अदला बदली कर देगा, यानी A cos theta minus B sine theta बराबर पूछ देगा, जिसका आंसर होगा A square plus B square minus C square. इसमें मैंने यह भी सीखा कि यदि ए बी सी ट्रिपलेट हो तो साइन का गुणांक लंब, कॉस का गुणांक आधार और स्वतंत्र पद हमारा कर्ण होता है। रुक जाइएगा तब कमेंट्स करिएगा। अब हम यहाँ पे दूसरी बात हम सीख रहे हैं, दूसरा आइडेंटिटी क्या था, तो दूसरा आइडेंटिटी था कि sec square theta minus cosec sec square theta minus tan square theta बराबर एक। ये हमारा दूसरा आइडेंटिटी था। तीन फॉर्मूला एक तरफ लिखे थे ना, पहला ए वाला था जिस पर हमने एग्जाम्पल भी देखा, थ्योरी भी देखा। दूसरा फॉर्मूला यहां पे ये वाला है। अरे मिटाओ ना जी, कहां पे हैं आप लोग जी? और तुम लोग से नहीं होता है तो लाओ लैप, यहां पे कंप्यूटर और लैपटॉप दोनों। एक मिनट, अरे कहां है आप लोग जी? अरे कौन कमेंट्स आ रहा है उसको बंद नहीं करा जाता है, ब्लॉक नहीं किया जाता है, करो ब्लॉक उसको। मैंने हम भूखे प्यासे यहां पे लगे हुए हैं और तुम लोग आराम से मौज मस्ती कर रहे हो, कोई क्लास तुम लोग ढंग से नहीं चलने दोगे ना।
क्या करें, मैंने सब मेरे यहाँ लवारिस है, <laughs> कहते कहते थक गए हैं, सुबह से खाना नहीं खाए, एक गिलास सत्तू पी के हम पढ़ा रहे हैं, है ना। ये मेरे घर की स्थिति है भाई। हो गया सर, ब्लॉक हो गया सर। ई एक्स का नाम बताओ। आज त्रिकोणमिति को तोड़ेंगे नहीं जब तक छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, ब्लॉक कीजिए सर। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा, दूसरा sec square theta minus tan square theta बराबर क्या होता है, वन होता है, ठीक है। अब यहां पे ध्यान दीजिए, हम पढ़े हैं कि A square minus B square बराबर A plus B into A minus B. अब यहां पे अगर आप गौर करिएगा यहां पे, तो क्या A square minus B square के फॉर्म पे ये टूटेगा? तो कहिएगा हाँ बिल्कुल टूटेगा जी। क्या बिल्कुल टूटेगा, यानी ये हो जाएगा सेक, ये हो जाएगा sec theta, sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta बराबर ओ वन होगा या नहीं? हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ। अब इस पे कैसे क्वेश्चन पूछता है वो बात आपसे हम कर रहे हैं। तो sec square theta minus tan square theta बराबर क्या होता है, ओ वन। तो sec square theta minus tan square theta को क्या हम लिख सकते हैं, sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta. अब यहां पे वो करेगा क्या, वहां पे वो करेगा क्या कि इसका मान दे देगा sec theta plus tan theta का मान, मान लो कि वो दे देगा एम, मान लो कि मान वो दे देगा एम। क्लियर है भैया? और आपसे पूछ देगा कि sec theta minus tan theta का मान क्या होगा, यानी अगर इसका मान m होगा और ये दोनों का गुणनफल एक है, यानी इसका मान क्या होना चाहिए, तो तुम कहोगे एक बटा एम होना चाहिए। तब तो ये दोनों को गुना करोगे, तब तो ये दोनों को गुना करोगे तो इसका मान एक आएगा। बात आ रहा है समझ में? यानी वो कैसे क्वेश्चन करेगा इसकी बात यहां पे हम कर रहे हैं। वो क्वेश्चन ऐसे करेगा, वो क्वेश्चन करेगा है ना कि यदि sec theta plus tan theta बराबर तीन बराबर तीन, तो पहला क्वेश्चन आपसे करेगा कि भैया बता दो sec theta minus tan theta का मान क्या होगा, ऐसा क्वेश्चन करेगा वो। तो अभी मैंने सीखा है कि sec square theta minus tan square theta बराबर वन जो आइडेंटिटी होता है, अगर इसको हम तोड़ेंगे A square minus B square के फॉर्म पर तो हो जाएगा sec plus tan into sec minus tan. यदि सेक प्लस टेन एम है तो सेक माइनस टेन वन बटा एम होगा। क्लियर है? अगर ये कुत्ता है तो यह वन बट्टा कुत्ता होगा। अगर ये सेक प्लस टेन थीटा तीन है तो sec theta minus tan theta क्या होगा, तो कहेंगे वन बट्टा तीन होगा। आंसर आ जाएगा मेरा, हाँ या ना। अब गौर करो, दूसरा क्वेश्चन आपसे वो कर सकता है यहाँ पे कि भैया सेक थीटा का मान बता दो, सेक थीटा का मान बता दो। तो आप जानते हो ना कि यदि a प्लस बी बराबर आठ हो और a माइनस बी बराबर चार हो तो a का मान क्या होता है, तो दोनों के जोड़ के आधा कर देते हो, यानी आठ चार बारह, बारह के आधा क्या हो जाएगा छह। अगर b का मान निकालना है तो क्या करोगे, घटा के आधा कर दोगे, यानी आठ में से चार गया चार, चार का आधा क्या हो जाएगा भैया दो। ये जानते हैं या ना जानते हैं, अब जानते हैं तो सोचो उसी ढंग से यहां पर भी तो a प्लस बी बराबर तीन, a माइनस बी बराबर एक बट्टा तीन निकाल लिया, sec theta plus tan theta बराबर तीन, sec theta minus tan theta बराबर एक बट्टा तीन, यानी सेक का मान निकालेंगे, यानी बड़का का मान निकालेंगे, बड़का का मान निकालेंगे तो दोनों को जोड़ के आधा, ये लगता है ए का मान निकाले तो जोड़ के आधा, आठ चार बारह का आधा छः, छोटका का मान निकालें तो घटा के आधा दो, उसी ढंग से यहाँ पे बड़का का मान यानी कि सेक का मान निकालेंगे तो ये दोनों को जोड़ के आधा, जोड़ के आधा तो तीन तीन नौ एक दस बटा तीन का आधा, दस बटा तीन का आधा, आधा का मतलब हुआ एक बटा टू से गुना करना, तो कितना हो जाएगा भैया पांच बटा तीन। उसी ढंग से अगर हमसे पूछ देता, अगर हमसे पूछ देता कि भैया टेन थीटा का मान क्या होगा, टेन थीटा का मान भी तो हमसे पूछ सकता है कि टेन थीटा का मान क्या होगा, तो क्या करते, बी का मान निकाल रहे थे घटा के आधा कर रहे थे, तो यहाँ पे ये टेन का मान निकाल रहे हो तो इसको घटा के आधा करोगे, यानी तीन तिया नौ में से एक गया आठ बटा तीन, आठ बटा तीन का आधा कर दोगे यानी आ जाएगा चार बटा तीन। बात आया समझ में नहीं आया? इतना ही नहीं, वो पूछ सकता है, वो पूछ सकता है कि बता दो भैया sine theta plus cos square theta का मान क्या होगा, ऐसा भी वो पूछ सकता है और भी कुछ पूछ सकता है। तो यहां पे गौर करने वाली बात यह है कि अगर आप टेन का मान निकाल लिए या सेक का मान निकाल लिए, यानी टेन ही का निकाले तो तीन गो तो भुजे होता है, लंब आधार कर्ण, लंब आधार कर्ण, तो यहां पे लंब आधार तो निकल गया, कहीं ना कहीं ये आपका लंब हो गया, ये आपका आधार हो गया, ये आपका लंब हो गया, ये आधार हो गया, तो इसकी मदद से कर्ण आपका निकल जाएगा पांच। अब जब लंब निकल गया, आधार निकल गया, कर्ण निकल गया, तो अपने आप हम शेर बन जाते हैं। उसके अलावा कोई भी निष्पत्ति का मान निकालने के लिए हमको कह देगा तो उसका मान हम निकाल लेंगे। ठीक है, तो हम यहां पे बात कर रहे हैं दूसरा निष्पत्ति का। पहला निष्पत्ति हम सीख चुके हैं कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन रहेगा तो कैसा कैसा क्वेश्चन आपसे करेगा। दूसरा निष्पत्ति की हम बात यहां पे कर रहे हैं, दूसरा निष्पत्ति की हम बात यहां पे कर रहे हैं कि sec square theta minus tan square theta बराबर अगर वो एक दे दिया हो, ये होता है, एक दे दिया हो कोई चीज, ये होता है, तो इस पर क्वेश्चन पूछेगा, पहले तो इसको स्क्वायर के फॉर्म पर तोड़ देगा, sec theta plus tan theta into sec theta माइनस टेन थीटा, आप तोड़ सकते हैं इसको, बराबर आपका एक होगा। यदि यदि इसका मान m होगा तो इसका मान एक बट्टा एम होगा। बस यही याद रखना है आपको। ये वाला दे देगा, माइनस पूछ देगा, माइनस दे देगा, प्लस पूछ देगा, है ना। ये देगा चार तो ये होगा एक बट्टा चार। ये ढंग से आपका क्वेश्चन करेगा, है ना। एक दे देगा, सेक का पूछ सकता है, टेन का पूछ सकता है, किसी का भी पूछ सकता है। तो क्या आप मान निकाल लोगे? हाँ या ना में उत्तर दीजिए। मान निकाल लोगे? हाँ या ना में उत्तर दीजिए, हाँ या ना में उत्तर दीजिए। सर आप फाउंडेशन करा दीजिए प्लीज, मॉक से कुछ भी समझ नहीं आता हमें, नहीं आता। उसके लिए तो, उसके लिए तो भैया फाउंडेशन कोर्स है ना, है, है ना, कुछ खर्च करने की आदत डालो उज्जवल, है ना, तब जाकर सीखिएगा। सारा चीज फ्री का नहीं होता है, ठीक है। Sec theta plus tan theta बराबर यहां पे दे रखा है दो। आपसे कहा है कि सेक थीटा का मान क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। आंसर दीजिए प्लीज। अब आंसर दे सकते हैं आप, अब आंसर दे सकते हैं आप। Sec theta plus tan theta बराबर दो है, तो आपसे पूछा गया है कि सेक थीटा का मान क्या होगा। क्लियर है? मैंने अभी बताया है, मैं अभी बताया है कि यहां पे, यहां पे है ना, प्लस वाला का मान दे देगा तो माइनस पूछक, माइनस अपने आप निकल जाएगा, माइनस वाला का मान दे देगा तो प्लस अपने आप निकल जाएगा। जब दोनों निकल जाएगा तो हल करना भी बहुत आसान हो जाएगा। क्लियर है भैया? तो आंसर दीजिए। गौर से देखिए, यहाँ पे sec theta plus tan theta बराबर दो दिया है, तो क्या आंख मूंद के आप कह सकते हैं क्या कि sec theta minus tan theta का मान इसका उल्टा एक बटा टू होगा। मैंने बोला ना कि प्लस का मान दे दे एक गधा तो माइनस वाला का मान एक बटा गधा होगा। हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना। अब तुम्हें बताओ कि अगर ए प्लस बी इतना और ए माइनस बी इतना, तो ए का मान निकालते हैं तो जोड़ के आधा करते हैं, जोड़ के आधा करते हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे अगर हम सेक का मान निकालेंगे, सेक का मान निकालेंगे, ये वाला बड़का का मान निकालेंगे तो क्या करेंगे, जोड़ के आधा, तो दो दूनी चार एक पांच बटा टू का आधा, आधा का मतलब एक बटा टू से गुना करना होता है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा पांच बटा चार। ये मौखिक आप निकाल लीजिएगा, पांच बटा चार यानी कि डी ऑप्शन। हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताइए, समझ में आया या नहीं आया? हाँ या ना, जल्दी बताइए। अगर समझ में आया तो कमेंट्स थोड़ा सा दिया करिए, क्योंकि लंबी क्लास अभी चलनी है, लंबी क्लास चलनी है। मैंने कहा है त्रिकोणमिति पूरा कर देंगे, है ना, आपको आज, है ना। आगे यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन यहां पे दे रखा है, ये कहता है कि sec theta plus tan theta बराबर तीन। बहुत बार क्वेश्चन आया है, तो आपको बताना है कि सेक थीटा का मान क्या होगा। अभी एग्जाम्पल में भी मैंने आपको समझाया है, ठीक है भैया, जल्दी बताया जाए, जल्दी बताया जाए। Sec theta plus tan theta बराबर तीन, तो सेक थीटा का मान क्या होगा? Mangal yes sir, Sanjeet D, है ना, बीरूकांत यस यस, जल्दी बताइए क्या होगा। Sec theta plus tan theta बराबर तीन, तो सेक थीटा का मान क्या होगा?
सी पांच बटा तीन। गौर से देखिए, अगर प्लस का मान तीन है तो यहां पे आंख मूंद के कहोगे कि sec theta minus tan theta का मान एक बटा तीन होगा। अब अगर हमको सेक का मान निकालना है, अगर हमें सेक का मान निकालना है तो जोड़ के आधा, तो तीन तीन नौ एक दस बटा तीन जोड़िएगा तो हो जाएगा, इसका आधा करिएगा तो एक बटा से गुना करना होगा, यानी कि पांच बटा तीन आपका प्रश्न का जवाब होगा। सी ऑप्शन सही होगा, Angad Kumar C, Angad Kumar C. Clear है भाई, क्लियर है, हाँ या ना? बढ़िया लग रहा है या नहीं लग रहा है? आगे यहां पर ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, एक क्वेश्चन और इस पर है। ये कहता है sec theta minus tan theta बराबर दो, तो भैया टेन थीटा का अब की बार हमको मान बता दीजिए। टेन थीटा का सर लाइव क्लास नहीं है आपका फाउंडेशन कोर्स में, और अगर कोर्स में और अगर जिन कोर्स में वो काफ़ी एक्सपेंसिव है, पता नहीं क्या लिखते हैं, नंबर पे बात कर लीजिएगा, कोई भी है ना कोर्स की बात नंबर पे कर लीजिएगा, नंबर यहाँ पे डाला हुआ है, ठीक है। पेड कोर्स की अगर कोई बात करना चाहते हैं तो नंबर पे कर लीजिएगा, नंबर पे, है ना। अब यहां पे गौर करिए, यहां पे गौर करिए, यहां पे sec theta minus tan theta का मान अगर दो दिया है तो आप कह सकते हैं क्या कि sec theta plus tan theta का मान हो जाएगा एक बटा टू, एक बटा टू। अब अगर हम टेन का मान निकालना चाहें, अगर हम टेन का मान निकालना चाहें तो क्या करेंगे, घटा के आधा, लेकिन घटाना किसमें से होगा, प्लस वाला में से, यानी कि एक बटा टू में से, एक बटा टू में से, ठीक है, एक बटा टू में से, इसमें से घटाइएगा तो हो जाएगा एक बटा टू माइनस दो, इसका क्या कर देंगे, आधा कर देंगे, यानी आ जाएगा माइनस तीन बटा टू का आधा, यानी माइनस तीन बटा चार, माइनस तीन बटा चार, यानी ये ऑप्शन मेरा आपका क्या होगा, सही होगा। क्यों दो में से क्यों नहीं घटाया, गौर करिए। अगर आपको यहां पे कंडीशन दे दे कि a माइनस बी बराबर दो और a प्लस बी बराबर चार, तो आप घटाइएगा तो प्लस वाला में से ना घटाइएगा, ये प्लस वाला में से ना घटाइएगा तो प्लस वाला में से यानी एक बटा टू में से दो को घटाना होगा, जो कहीं ना कहीं आपका रिजल्ट माइनस में आएगा, माइनस में आएगा। क्लियर है भाई, हाँ या ना? आगे बढ़ते हैं ये वाला में, लेकिन ये वाला में आपका क्वेश्चन दे रखा है कि sec theta plus tan theta बराबर पांच, पांच, तो आपको बताना है कि tan theta plus O one बटा टेन थीटा माइनस ओ वन का मान क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। ठीक है भैया, जल्दी बताइए। Sec theta plus tan theta बराबर पांच है तो आपको इसकी मान बताना है। क्या आप निकाल सकते हैं, क्या आप निकाल सकते हैं, है ना? ए बी सी डी में कौन होगा, जल्दी बताइए, नंबर दे के बताइएगा। क्वेश्चन नंबर बीस का, क्वेश्चन नंबर बीस का, सर एसएससी जीडी में त्रिकोणमिति आती है क्या? बिल्कुल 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 सर, एसएससी जीडी में त्रिकोणमिति आती है क्या? बिल्कुल। अब यहां पे बताइए क्या होगा, क्या होगा, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए।
हमको बहुत बोलना पड़ता है, आप लोग को नहीं बोलना पड़ता है। जल्दी बताइए भैया क्या होगा, गौर से हमको बताइए। नरेश कुमार गौर बी बता रहे हैं तेरह बटा सात। जल्दी बताइए। बीस का डी सत्रह बटा सात। यस, इतना टाइम वाला क्वेश्चन है ये। बीस का डी, बबलू सी बता रहे हैं, रंजन डी बता रहे हैं, समर झा बीस का डी बता रहे हैं। और बताइए, सबसे मजा जीडी कराने में ही आता है। संजीत शर्मा बीस का डी बता रहे हैं, बीस का डी। चलिए बहुत बढ़िया, यहां पे ध्यान दीजिए, अगर ये प्लस वाला का मान दिया है तो sec theta minus tan theta का मान आप आंख मूंद के कहिएगा ना कि एक बटा पाँच होगा। और अगर इसे आप टेन का मान निकालना चाहें, यानी कि ए वाला मान निकालना चाहें, छोटका माइनस वाला छोटका का, तो घटा के आधा करिएगा। क्या करिएगा, घटा के आधा, तो पांच घटा एक बटा पांच करिएगा तो पच्चीस में से एक गया चौबीस बटा पाँच, चौबीस बटा पाँच का आधा, आधा यानी कि बारह बटा पाँच आएगा। क्लियर है भैया? अब इसका मान अगर आप निकालोगे तो बारह बटा पाँच प्लस वन करोगे तो ये हो जाएगा सत्रह बटा पाँच, और बारह बटा पाँच माइनस वन करोगे तो ये हो जाएगा सात बटा पाँच। आपका पाँच पाँच कट जाएगा, सत्रह बटा सात आपका आंसर होगा, यानी डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। आगे बढ़े। अब आगे बढ़ने से पहले यहां पे ध्यान दीजिएगा, अब हम बात करेंगे कॉट और कॉसेक का। यहां पे ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। हमने पहला सीख चुका कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन पर किस ढंग का हमें आइडेंटिटी बनता है। Sine square theta plus cos square theta बराबर वन पर कैसा आइडेंटिटी बनता है। दूसरा मैंने ये भी सीख लिया कि sec square theta minus tan square theta पर है ना कैसा आइडेंटिटी बनता है। तीसरा हमें सीखना है, तीसरा आइडेंटिटी क्या याद है आप लोग, तीसरा क्या है, तो आप कहेंगे कि cosec square, cosec square theta minus cot square theta बराबर वन, ये है हमारा तीसरा आइडेंटिटीज। ठीक है, मैं ये सीख चुका हूं, मैं ये वाला सीख चुका हूं, ये भी सीख चुका हूं, ये सीखना बाकी है। भैया त्रिकोणमिति एक अलग बुक, बुक ही होता है, याद रखें आप, है ना। बहुत लंबा टॉपिक त्रिकोणमिति होता है, छोटा नहीं होता है, लेकिन बहुत ही शॉर्ट करके छोटा में हम बताने का प्रयास कर रहे हैं। घबराइएगा करण तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। लंबा क्लास तो चलेगा, कम से कम तो तीन घंटा तो चलेगा ही चलेगा। अभी कितना टाइम हुआ है, अभी पौने दस हुआ है, यानी कि आठ बजे शुरू किए, पौने दो घंटा का समय हुआ है, है ना। आप लोग उबने लगे हैं। चलो यहाँ पे ध्यान दो, ये वाला तो ये भी तो उसी ढंग से है, A square minus B square के फॉर्म पर नहीं टूटेगा क्या, तो ये भी टूट जाएगा। यानी इसको भी आप कह सकते हैं cosec theta plus cot theta, cosec theta plus cos theta into into cosec theta cosec theta minus cot theta बराबर एक, ऐसा आप कह सकते हैं। अब सोचो A square minus B square बराबर A plus B into A minus B होता है या नहीं होता है। इसका मान, इसका मान अगर एम हो, इसका मान अगर एम हो तो उसी प्रकार से इसका मान एक बटा एम होगा कि नहीं, बिल्कुल सेक के जैसा ही, बिल्कुल इसके जैसा ही, बिल्कुल इसके जैसा ही इस पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। यानी प्लस वाला का मान दे देगा, माइनस का पूछ देगा, कौसेक का पूछ देगा, कॉट का पूछ देगा, किसी का भी पूछ देगा, है ना। तो अगर ये वाला का मान m है तो इसका मान एक बटा एम होगा, इसका मान कुत्ता है तो इसका मान एक बटा कुत्ता होगा, बिल्कुल सेक टेन जैसा। अब इस पर एग्जाम्पल एक आगो देख लीजिए। जैसे यहां पे एग्जाम्पल ये दे रखा है कि cot A plus cosec A, cosec A बराबर तीन, ये इज एक एंगल माने नैन कोण है, तो कॉस ए का मान क्या होगा, कॉस ए का मान क्या होगा, ये आपका क्वेश्चन है। गौर से देखो, है ना, यहां पे कॉसेक प्लस वाला का मान दिया है तो माइनस वाला का मान निकालोगे, लेकिन बहुत सा विद्यार्थी से गलती क्या हो जाएगा, है ना, क्योंकि cosec square minus cot square होता है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, यहाँ फार्मूला आपका जो होता है cosec square theta minus cos square theta बराबर वन होता है, ये कॉट लिख रखा है, तो इसको पहले तो क्रम आप चेंज कर दीजिएगा, ऐसे गलती होने का चांस हंड्रेड परसेंट रहेगा आपको। अतः इसको आप ऐसे पलट के लिख लीजिए, क्योंकि फार्मूला इस क्रम में होता है। अतः आप लिख लीजिए cosec square A cosec plus A into cot A, cot A बराबर तीन। तो माइनस का मान निकालोगे तो क्या होगा, तो कहोगे cosec A minus cos A बराबर एक बटा तीन। इसका मान अगर तीन है तो इसका मान क्या होगा, एक बटा तीन होगा। अब सोचो प्लस माइनस दिया हुआ है, A plus B A minus B, तो कौसेक का मान निकालोगे तो जोड़ के आधा, ये कॉट का मान निकालोगे तो घटा के आधा। तो हम कौसेक का ही मान निकाल लेते हैं भैया। कौसेक का अगर आप मान निकालोगे तो हो जाएगा जोड़ के आधा, तो तीन तीन नौ एक दस बटा तीन का आधा पांच बटा तीन होगा या नहीं होगा, क्लियर। अब साइन बराबर लंब बटा कर्ण, तो कौसेक बराबर उल्टा कर्ण बटा लंब हो जाएगा, कर्ण बटा लंब हो जाएगा, कर्ण आपका पांच लंब आपका तीन, तो आधार आपका भैया चार हो जाएगा। क्लियर है। अब सोचो यहां पे लंब आधार, लंब आधार कर्ण सब पता हो गया। हमसे कॉस का मान पूछा है, जो होता है आधार बटा कर्ण, यानी आधार आपका चार है और कर्ण आपका पांच है, तो चार बटा पांच आपका प्रश्न का जवाब होगा, यानी डी ऑप्शन आपका सही होगा। क्लियर है? क्लियर है भाई, हाँ या ना? पेपर की खोपड़ी में इतने छेद करें कि पता नहीं चलेगा। ए भाई, अरे तुम लोग देखते हो कमेंट्स, ये सबको हटाओ ना जी, अरे ये सबको ब्लॉक करो ना जी, नहीं होता है ब्लॉक तो लाओ लैपटॉप इधर, ये सबको ब्लॉक करो पहले, आलतू फालतू कमेंट्स करने वालों को। संजू दास है, ये भी कौन मराठी में लिखे हैं का जी? <laughs> भैया कौन है आप लोग, है ना? कोई संस्कार नाम का चीज नहीं है, है ना? डिस्टर्ब करने के लिए बहुत लोग पहुंच जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, नहीं टाइप तीन का क्वेश्चन। अगला जो यहां पे है टाइप तीन का क्वेश्चन, कुछ इस ढंग का क्वेश्चन है, ठीक है, कुछ इस ढंग का क्वेश्चन। देखिए ये अभी तक हमने जो क्वेश्चन देखा आइडेंटिटी से जो क्वेश्चन घुलाकर पूछा जाता है, ये सीधा सीधी फार्मूला पर क्वेश्चन होता है, ये सीधा सीधी आपके फार्मूला पर क्वेश्चन होता है। सर आप कमेंट्स पर नहीं हुए, पढ़ने पर ध्यान दीजिए, ये लोग डिस्टर्ब करने के लिए ही आए हैं। हाँ भैया बिल्कुल वशिष्ठ, समझ में आ रहा है आप लोग को, हाँ या ना? हाँ या ना में आंसर दीजिए, है ना। हम टाइप तीन में आ चुके हैं, ठीक है, वही टाइप है लेकिन सीधा सीधे फार्मूला पर आधारित। संजू दास वेस्ट बंगाल सर, हाँ तो वेस्ट बंगाल तुम उर्दू में लिखने लगते हो जी। मंगल लिख रहे हैं सर संजू दास बंगाली में कमेंट्स किया है कि आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। संजू जी है ना, कोशिश करिएगा थोड़ा सा हिंदी में या अंग्रेजी में लिखने का, हमें समझ में नहीं आता है, ठीक है। चलिए आंसर दीजिएगा। देखिए अब ये क्वेश्चन सीधा सीधी आपके है ना फार्मूला पे है। जैसे यहां पे ये दे रखा है कि साइन थीटा बटा एक्स बराबर cos theta cos theta cos theta बटा बाई। अब अगर ये कॉस को इधर लाओगे तो क्या हो जाएगा, साइन थीटा बटा कॉस थीटा नहीं बराबर एक्स बटा बाई। इसको तोड़ोगे तो ये हो जाएगा टेन थीटा बराबर एक्स बटा वाई। टेन बराबर क्या होगा, तो कहेंगे लंब बटा आधार होगा। इससे आप चाहो तो कर्ण निकाल सकते हो, लंब एक्स आधार वाई, तो कर्ण होगा अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। जब लंब आधार कर्ण पता हो गया तो किसी का भी मान निकाल देंगे। यानी हमसे पूछा है कि sine theta minus cos theta का मान क्या होगा। साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, यानी एक्स बटा कर्ण आपका है under root x square plus y square minus cos theta बराबर आधार बटा कर्ण, आधार आपका है बाई, बाई बटा x square plus y square, करना यही ना है। आप चाहो तो यहाँ पे एलसीएम लेकर इसको जोड़ भी सकते हो, under root x square plus y square LCM हो जाएगा, ऊपर में हो जाएगा एक्स माइनस वाई। यही आपका प्रश्न का जवाब होगा, यानी सी ऑप्शन आपका सही होगा। क्लियर है भैया? देखिए यहाँ पे सारे क्वेश्चन आप जब त्रिकोणमिति पढ़ रहे होंगे, आइडेंटिटी अलग से हम पढ़ाएंगे तो उसमें देखते होंगे मान पुट कर हल करना, मान पुट करके हल करना, मान पुट करके हल करना, बिल्कुल है ना। तो बहुत सारे आइडेंटिटीज जो होंगे उसका मान पुट करके हम हल करेंगे, लेकिन सारे आइडेंटिटीज को मान पुट करके हल नहीं किया जा सकता है। उसमें से कुछ एग्जाम्पल आपको लिए हम लाए इंपॉर्टेंट, है ना, जिसको आप एक बार बना लेंगे। क्लियर भैया? बाईस का डी, बाईस का, बाईस का डी, बाईस का x minus y, x minus y, x minus y होगा ना, है ना। साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण, लंब है आपका x, x, x बटा तो एक्स माइनस वाई होगा ना, ठीक है, क्लियर है। अब बताओ रोशन, है ना, त्रिकोणमिति पढ़ाएं कि मेंसुरेशन पढ़ाएं कि सी आई पढ़ाएं, क्या पढ़ाएं? कोई एक ही चीज ना पढ़ाएंगे भाई संडे को, ठीक है। आज जिनको सारा चीज पढ़ना है उनके लिए KTC Classes ऐप है ही, वहां पे जाइए, प्ले स्टोर पे डाउनलोड करिए, सारा कोर्स पड़ा हुआ है। आगे यहां पर देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा और ये कहता है कि sec theta plus tan theta बटा sec theta minus tan theta बराबर पांच बटा तीन, है ना। तो साइन थीटा का मान बताओ, तो साइन थीटा का मान क्या होगा? अब याद करिए, अगर आप अलजेब्रा पढ़े होंगे तो सी एन डी रूल पढ़े होंगे, सी एन डी है ना, कुत्ता प्लस गधा बटा कुत्ता माइनस गधा। अगर ऐसा स्थिति हो तो इसको सीधे लिखते हैं सेक थीटा बटा टेन थीटा, है ना, बराबर पांच तीन आठ बटा पांच माइनस तीन यानी कि दो। क्लियर है? पांच तीन आठ बटा पांच माइनस दो यानी पांच माइनस तीन यानी कि दो। अब इसको हल करोगे, सेक थीटा बराबर होता है वन बटा कॉस थीटा और टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा। क्लियर है? आई हो जाएगा चार। अब इसको कॉस कॉस कट जाएगा, एक बटा साइन, एक बटा साइन यानी आ जाएगा एक बटा साइन थीटा बराबर चार, यानी कि साइन थीटा बराबर एक बटा चार आपका प्रश्न का जवाब होगा, यानी बी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। क्लियर है भाई? क्लियर है। ये सारे क्वेश्चन में कोई टेक्निक नहीं, सीधा फार्मूला का इस्तेमाल करेंगे, आपका हल होगा। प्रैक्टिस ही आपको इसमें काम दिलवाएगा, प्रैक्टिस ही आपको मेन काम करेगा इस सारे क्वेश्चन में।
<laughs> कोई बात नहीं, ठीक है भैया, ठीक है। तो हमें लगता है आप लोग उब रहे हैं, क्या आप लोग उब रहे हैं? एक बार कमेंट्स करके बताइए, क्या आप लोग उब रहे हैं, ज्यादा उब रहे हैं? क्योंकि विद्यार्थी की संख्या भी है ना ज्यादा मन लायक नहीं है, कमी है, है ना। उब रहे हैं तो हमको बता दीजिए कमेंट्स करके, कैसा क्लास लग रहा है, ठीक ठाक लग रहा है या नहीं। दिल गार्डन गार्डन हो गया सर, गेम मास्टर वशिष्ठ कुमार। ध्यान दीजिएगा, अभी हम दो ही टाइप पढ़े हैं, अभी हम दो ही टाइप, इसमें और क्वेश्चन है, अभी अभी और क्वेश्चन बाकी है, ठीक है, इतना ही नहीं और क्वेश्चन बाकी है, ठीक है। अब जैसे इस क्वेश्चन को देखो, ये कह रहा है यहाँ पे कि sine four theta minus cos four theta का मान ये चारों में से क्या होगा। ये सारे क्वेश्चन को मान पुट करके भी हम बनाएंगे, लेकिन अलग क्लास में उसको बनाएंगे, इसमें नहीं, इसमें बेसिक सीखेंगे हम, बेस्ट। अब देखो यहां पे अगर गौर से देखिएगा थोड़ा सा, तो ये जो पावर फोर है इसको क्या हम स्क्वायर के स्क्वायर लिख सकते हैं? ये जो पावर फोर है इसको क्या हम स्क्वायर के स्क्वायर लिख सकते हैं? अगर ऐसा आप करते हैं तो A square minus B square के फॉर्म पे आ जाएगा, और इसको आप तोड़िएगा तो आपका आ जाएगा साइन ए प्लस बी, यानी sine square theta plus cos square theta into sine square theta minus cos square theta, आएगा कि नहीं आएगा? अब गौर करिए, यहां पे sine square theta plus cos theta का मान क्या होता है भैया? वन होता है, तो वन गुना इतना करिएगा तो इतना ही रह जाएगा, यानी आपका रिजल्ट आ जाएगा sine square theta minus cos square theta, यानी आपका ऑप्शन डी सही होगा। कभी कभी इसको भी तोड़ के दे सकता है, इसको और तोड़िएगा है ना, आपका आंसर तो निकल गया भैया, लेकिन इसको और अगर आपको तोड़ने का मन है तो और टूटेगा, यानी साइन को अगर तोड़ देते हैं तो one minus cos square theta में टूट जाएगा। अब पहले से माइनस कॉस स्क्वायर थीटा यहाँ पे है, यानी कि हो जाएगा वो one minus two cos square theta. तो कभी कभी ये भी ऑप्शन में रह सकता है, कभी कभी है ना इसको तोड़ के बना सकते हैं, कॉस को तोड़िएगा तो वन माइनस साइन स्क्वायर में टूट जाएगा, तो one plus two sine square theta हो जाएगा। वैसा किसी भी ढंग का ऑप्शन हो सकता है। तो ये सब आइडेंटिटीज है जिसको हम अलग से पढ़ेंगे। याद रहे, हम इसको बनाने का तरीका मेरा ये नहीं होगा, ये बेसिक है। बनाने का तरीका होगा मान पुटिंग, मान पुट कर कर बनाएंगे, कर कर बनाएंगे, लेकिन उसको स्पेशल एक साथ हम सीखेंगे। हम यहाँ पे आइडिया दे रहे थे, यानी हम दूसरा बात यहाँ पे कर रहे थे कि पहला में तो त्रिकोणमितीय निष्पत्तियां हुआ और दूसरा में है ना वो त्रिकोणमितीय निष्पत्तियां के आपस में जो रिलेशन है उसके आधार पर जो समीकरण बेस्ड क्वेश्चन होता है, जो तारतम्य होता है, वो कुछ इस ढंग से पूछा जाता है। क्लियर है भैया? क्लियर है, हाँ या ना?
हमें लगता है इसके आगे की कहानी आज नहीं, हम अगले संडे को करेंगे या अगले दिन को लेकर आएंगे, क्योंकि वाचिंग भी कम है, है ना, और क्लास भी दो घंटा का हो चुका है, आप लोग उब भी रहे होंगे, है ना। और यकीन मानिए एकाएक कल रात तक तो आपके बीच ही थे हम, ग्यारह बारह बजे तक पढ़ा ही रहे थे आप लोग को। उसके बाद है ना सोए हैं खाना खाकर, उसके बाद फिर जागे हैं, तो फिर ये सब का हम कहीं ना कहीं पीपीटी बनाने में शाम तक खाना नहीं खाए। हम अभी क्लास लेने से एक आधा घंटा पहले एक गिलास सत्तू पिए हैं, बस सुबह से यही मैंने किया है और आपके बीच आ गए हैं, ठीक है। आपसे हम जो कमेंट कमेंट क्या आपसे जो हम वादा कर चुके थे हमें उसे पूरा करना था, इसीलिए आठ बजे आपके बीच हम आ गए हैं, ठीक है। कल का शेड्यूल आपका रहेगा यहाँ पे। अभी क्वेश्चन बहुते था मेरे पास, लेकिन आप लोग भी उब रहे हैं, है ना। अतः कल का शेड्यूल आपको बता दें कि आठ पीएम में, सबसे पहले आठ पीएम में आपका मैथ का क्लास चलाएंगे, मैथ का, ठीक है। और जीके जीएस का क्यूज हम सोच रहे हैं दस पीएम में चलाने के लिए, ठीक है। ये जीके जीएस वाला, जीके और जीएस वाला सोने से पहले, सोने से पहले, सोने से पहले ये वाला क्लास आपको हम चला लेंगे, ठीक है। और रीजनिंग का जो बात होगी वो हम सुबह का दस बजे हम शेड्यूल लगा देंगे, दस ए एम में, दस ए एम में हम आपका रीजनिंग का सेट लगा लेंगे, ठीक है। क्लियर है भैया? ये सारा का pdf, ये सारा का pdf है ना, टेलीग्राम के चैनल पर हम प्रोवाइड करा देते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बोलिए, किन्हीं को कुछ और कहना है तो आप कह सकते हैं, किन्हीं को कुछ बोलना है तो आप बोल सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल आप बोल सकते हैं। क्या ठीक है? हाँ या ना में आंसर दीजिए। ये क्लास आपका आगे की होगी, कल की शेड्यूल है ये, कल की शेड्यूल ये है। कंटिन्यू आप रहिए। अगर आप क्लास सही ढंग से सीखना चाहते हैं, है ना, तो नरम गरम हर एक तरह का मैथ आपको देखने को मिलेगा, हर एक तरह का मैथ आपको यहाँ पे करना होगा, है ना। इतना ही नहीं, आगे देखिए क्वेश्चन का स्टैंडर्ड धीरे धीरे और बढ़ते जाएगा, ठीक है। आगे बहुत सा क्वेश्चन अभी मेरे पास है, है ना, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे है आपका, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे है। ये सारे क्वेश्चन आपके बीच हम करवाने वाले थे, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन आपके बीच हम डिस्कस करेंगे, लेकिन अगले क्लास में करेंगे, ठीक है भैया। तो क्या किया जाए, बंद किया जाए? बहुत सुंदर कपिल सर, चलिए प्लीज गाइज एक बार सर एक लाइक लिए ओ पी के टी सी, ठीक है भैया, बढ़िया लग रहा है ना, तो एक बार लाइक शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में। मिलते हैं कल, जब तक आप खुश रहिए, मगन रहिए। ओके बाय बाय, शुभ रात्रि। कपिल देव प्रसाद।